हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का सफल 2.0 बैच पर। मेरा नाम है अंकित मालवीय। आप सभी जानते हैं हिस्ट्री की क्लास में आज का जो हमारा चैप्टर है उसका टाइटल आप लोग देख पा रहे हैं, Bhakti Sufi traditions changes in religious beliefs and devotional text. कहने का मतलब इस चैप्टर के अंदर हम भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलन के बारे में बात करेंगे, इन आंदोलनों के महत्वपूर्ण संतों के बारे में, उनके जीवन और उनके द्वारा लिखी गई कुछ महत्वपूर्ण कविताओं, कुछ महत्वपूर्ण ग्रंथों के बारे में बात करेंगे। इस समय पर होने वाले धार्मिक, धार्मिक मान्यताओं में या फिर ट्रेडिशंस में जो चेंजेस आए हैं उन सारी चीजों को काफी डिटेल में, जो कुछ भी इस चैप्टर के अंदर मेंशन है उसे बहुत ही डिटेल में हम डिस्कस करने वाले हैं। आप सभी जानते हैं कि ये जो पूरा का पूरा मूवमेंट रहा है भक्ति और सूफी आंदोलन का, ये लगभग 8वीं शताब्दी से लेकर 18वीं शताब्दी तक रहा है, यानी eighth century to eighteen century तक, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और पार्ट अलग-अलग पार्ट में हम इसको कवर करेंगे। काफी लेंथी चैप्टर है, कई सारे टॉपिक्स हैं इसके अंदर, तो एक-एक करके सारे टॉपिक्स को हम वन बाय वन कवर करते जाएँगे, अलग-अलग पार्ट्स में कवर करेंगे। आज हमारा जो चैप्टर है इसका पार्ट वन आज हम पढ़ने वाले हैं, भक्ति सूफी आंदोलन या भक्ति सूफी परंपराएँ, धार्मिक विश्वासों में बदलाव और श्राद्ध ग्रंथ यानी कि devotional text जो इस समय पर यहाँ इस आंदोलन से जुड़े हुए कवियों के द्वारा, संतों के द्वारा लिखे गए हैं, ठीक है। और जो धार्मिक मान्यताओं में बदलाव आए हैं, इन सारी चीजों को बहुत अच्छे से समझेंगे, वन बाय वन एक एक पॉइंट समझेंगे, ठीक है। यहाँ पर जो पूरा ये जो चैप्टर है या ये पूरा का पूरा जो इवेंट रहा है, ये आंदोलनों का, भक्ति आंदोलन, सूफी आंदोलन का, ये 8वीं शताब्दी से लेकर 18वीं शताब्दी तक रहा है। आप सभी जानते हो कि जब भक्ति आंदोलन अपने चरम पर था, अपने एक्सट्रीम, अ, पोजीशन पर था, तब इसको दो पार्ट में, अ, इसे काफी अच्छी तरह से जाना जाता था, एक तो निर्गुण शाखा और एक सगुण। तो सगुण और निर्गुण के बारे में बात करेंगे कि आखिर सगुण और निर्गुण क्या है। अलवार और नयनार संत जिनको माना जाता है कि उन्होंने इस भक्ति आंदोलन को स्टार्ट किया, उनके बारे में, उनके ओरिजिन के बारे में, उनके उस पर्टिकुलर प्लेस के बारे में जहाँ से ये मूवमेंट स्टार्ट हुआ, सारी चीजों को वन बाय वन करके हम पढ़-, पढ़ने वाले हैं बेटा। तो class 12th के स्टूडेंट्स के लिए तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आप सभी जानते हैं जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं उनमें भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलन और इन आंदोलनों से जुड़े हुए संत जैसे कि मीराबाई हो गए, कबीरदास हो गए या गुरु नानक देव जी हो गए, उनके बारे में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो हम यहाँ पर इन सारी चीजों को बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, तो सभी के लिए ये चैप्टर काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले देख लेते हैं कि प्रीवियस सेशन में हमने क्या-क्या चीजें पढ़ी थी, क्योंकि प्रीवियस सेशन जो हमारा चल रहा था, प्रीवियस चैप्टर जो हमारा चल रहा था, चैप्टर नंबर आई थिंक जिसमें हम फॉरेन ट्रेवलर्स की बात कर रहे थे जो मीडिएवल टाइम में इंडिया में आए थे, ठीक है, जिसमें हमने इब्न बतूता, अल बरूनी और फ्रैंकोइस बर्नियर के बारे में बात करी थी। तो देख लेते हैं कि प्रीवियस चैप्टर में हमने क्या-क्या चीजों को पढ़ लिया है। देखिए, हमने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा था, प्रीवियस सेशन में पढ़ा था फ्रैंकोइस बर्नियर जो कि एक अलग प्रकार का, एक विशेष प्रकार का डॉक्टर था।
Making a sense of alien world, यानी कि एक अपरिचित दुनिया की समझ, और उस समझ किसके किसके लिए बात हो रही है यहाँ पे? अलबरूनी की। अलबरूनी ने किस तरह से एक अपरिचित दुनिया को समझा और उसमें उसने मदद ली किसकी? सांस्कृतिक परंपराओं की या सांस्कृतिक ग्रंथों की। वो ग्रंथ जो ब्राह्मण्स के द्वारा संस्कृत भाषा में लिखे गए थे, जैसे कि वेद हो गए, पुराण हो गए, उनकी मदद से इन्होंने इस अपरिचित दुनिया यानी इंडियन सबकॉन्टिनेंट की परंपराओं को, यहाँ के लोगों के रीति रिवाजों को समझने में उसको मदद मिली। देन इब्न बतूता के बारे में हमने बात करी। इब्न बतूता जो कि बात कर सकते हैं कि जो भी चीजों को इस सबकॉन्टिनेंट में उसने देखा और जिन चीजों से वो बहुत ही प्रभावित हुआ या जो उसको बहुत ही अलग लगी, उससे वो बहुत ज्यादा क्या हुआ, एक्साइट हुआ, उससे बहुत ज्यादा प्रभावित हुआ। एंड देन हमने बात करी थी बर्नियर की, फ्रेंकोइस बर्नियर, जो कि एक अलग प्रकार की बुद्धिमत्ता रखता था और डिफरेंट काइंड ऑफ इंटेलेक्चुअलिटी उसके अंदर थी, और उसने ईस्ट के साथ वेस्ट की कल की कंपेयर किया, यानी इंडिया को कंपेयर किया किसके साथ, वेस्ट के साथ, यूरोप के साथ, स्पेशली फ्रांस के साथ, ठीक है। और हर एक कंडीशन में इंडिया की स्थिति को दयनीय बताया, ब्लीक बताया था। तो बेटा ये सारी चीजों को ऑलरेडी हमने कवर कर लिया, आप लोगों ने प्रीवियस चैप्टर में देख लिया होगा, प्रीवियस सेशन आप लोग देख चुके होंगे, नहीं देखा है तो एक बार आप लोग उसको देख लीजिए। अब स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज के सेशन में हमने क्या क्या पढ़ना है। आज के सेशन में सबसे पहले इंट्रोडक्शन करेंगे, यानी कि हम यहाँ पर बात करेंगे भक्ति सूफी आंदोलन के इंट्रोडक्शन की। इंट्रोडक्शन में चैप्टर में क्या है और किस तरह के सोर्सेस को हिस्टोरियन यूज कर रहे हैं, उन्हीं चीजों को डिस्कस किया जाता है। देन यहाँ पे अगला जो टॉपिक यहाँ पे आने वाला है वो है a mosaic of religious belief and practice. कहने का मतलब कि धार्मिक प्रथाओं में, धार्मिक मान्यताओं में जो एक मिली जुली गंगा जमुनी बनावट जो रही उसको हम यहाँ पर समझेंगे इस टॉपिक के अंदर, ठीक है। एंड देन हमारे सामने अगला टॉपिक होगा poem of prayers, it means की आराधना की कविताएं, प्रेयर्स की पोएम्स, ठीक है। And early traditions of Bhakti, Bhakti आंदोलन की प्रारंभिक परंपराएं, अर्ली ट्रेडिशंस ऑफ भक्ति यानी आराधना की या भक्ति की प्रारंभिक परंपराएं। जब भक्ति आंदोलन इनिशियल फेज में था, स्टार्ट हुआ था, तो स्टार्टिंग में किस तरह की परंपराएं थी और स्टार्टिंग में किस तरह की कविताएं या किस तरह की पोएम्स के जरिए प्रेयर किया जाता था, आराधना की जाती थी। तो बेटा बहुत ही आराम से टॉपिक को समझेंगे क्योंकि बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीजें भी रहेंगी जो हो सकता है आपको समझने में थोड़ा सा आपको लेंदी लगे, आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम आए, तो इसलिए बहुत ही स्लो धीरे धीरे करके एक एक कॉन्सेप्ट को समझेंगे। आप लोग बस आराम से चीजों को देखिए, एक एक पॉइंट को स्टार्ट से, इंट्रोडक्शन से लेकर हर एक कॉन्सेप्ट को मैं कवर करूंगा, छोटे छोटे माइक्रो कॉन्सेप्ट को भी हम यहाँ पर कवर करेंगे। बस आप लोग धीरे धीरे चीजों को समझते जाइए, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन से चीजों को स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा हम जो पूरा प्रीवियस चैप्टर्स हैं उसके कॉन्टेक्स्ट, उस कॉन्टेक्स्ट को लेते हुए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन हम वहां से करेंगे। आप लोग जानते हैं चैप्टर नंबर फोर आप लोगों ने पढ़ा है। कौन सा चैप्टर पढ़ा है? चैप्टर नंबर फोर अपन पढ़ चुके हैं।
और बेटा चैप्टर फोर में हमने क्या पढ़ा था? चैप्टर फोर में हमने पढ़ा था कि जो धार्मिक विश्वास थे, धार्मिक प्रथाएँ थी, धार्मिक मान्यताएँ थी, ठीक है, ये उस समय पर चैप्टर फोर में बेसिकली किस टाइम की बात हो रही थी? चैप्टर फोर में बात हो रही थी सिक्स सेंचुरी बीसी से लेकर सिक्स सेंचुरी सीई की। और इस चैप्टर में हम बात कर रहे हैं एट्थ सेंचुरी सीई से लेकर एटीन्थ सेंचुरी की, ठीक है। तो चैप्टर फोर में हमने देखा कि इस समय पर, ठीक है, ड्यूरिंग दिस पर्टिकुलर पीरियड, इस पर्टिकुलर टाइम पर जो रिलीजियस बिलीफ्स या धार्मिक मान्यताएँ थी, धार्मिक प्रथाएँ जो थी, ट्रेडिशंस जो थे, वो धीरे धीरे फ्लक्चुएट होने लगे थे, धीरे धीरे दिखाई देने लगे थे, वो परंपराएँ सो होने लगी थी किस रूप में, स्तूपों के रूप में, मंदिरों के रूप में, मूर्तियों के रूप में। तो इस समय पर जो धार्मिक विश्वास या मान्यताएँ थी वो हमें दिखाई दी है कहां पर, स्तूपों के रूप में, मंदिरों के रूप में और मूर्तियों के रूप में। ये बात आप लोगों को समझ में आ गई। तो ये वाला बेटा अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ये वाली बात आपकी कहां से चल रही है, छठी शताब्दी बीसी से छठी शताब्दी सी में। तो यही से यह हमारा चैप्टर का इंट्रोडक्शन स्टार्ट होता है कि हम लोग देख चुके हैं चैप्टर फोर में कि जो फर्स्ट मिलेनियम सी वाला जो दौर था उस समय पर सब कॉन्टिनेंट के अंदर जो रिलीजियस स्ट्रक्चर था वो हमें स्तूप, मोनेस्ट्रीज, टेम्पल्स इन चीजों के रूप में हमें दिखाई देना देने लग जाता, ठीक है। If these typified certain religious beliefs and practices, others have been reconstructed from textual traditions including the Purans, ठीक है। यहां तक की बात हुई, ठीक है। यहां पे मैंने आपको बताया कि इस समय पर ये सारी चीजें थी जिसको आप किस तरह से देख सकते हो, स्तूपों के रूप में, मंदिरों के रूप में, मोनेस्ट्रीज के रूप में, मूर्तियों के रूप में धार्मिक मान्यताएँ दिखाई देने लगी, ठीक है। लेकिन इसके अलावा कुछ और भी धार्मिक मान्यताएँ थी जिन्हें टेक्सुअल फॉर्म में यानी ग्रंथों के रूप में हम उन्हें देख सकते हैं या उन्हें समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये तो कुछ चीजें थी जिन्हें आप स्तूपों के रूप में यानी कि विजुअल फॉर्म में, ठीक है, इसके अलावा मोनेस्ट्रीज एंड uh, इसके अलावा जैसे स्टेच्यूज वगैरह हो गए, टेम्पल्स, क्योंकि उस समय पर टेम्पल्स भी बनना शुरू हो गए थे, ठीक है। इस रूप में हमें धार्मिक मान्यताएँ दिखाई देने लगी। लेकिन इनके अलावा कुछ और भी धार्मिक विश्वास थे, धार्मिक मान्यताएँ थी जिसका पता लगा जिसका पता लगाया जा सकता है टेक्स्ट के माध्यम से, ठीक है, ग्रंथों के माध्यम से, क्योंकि उस समय पर एक नई धार्मिक मान्यताएँ विकसित होने लगी थी जिसे हम पौराणिक यानी पुराणों को समझ सकते हैं। पुराण उस समय पर लिखे जाने लगे थे और पुराणों को पढ़कर हमें एक और धार्मिक विश्वास को समझ सकते हैं इन टेक्स्ट के माध्यम से, यानी पुराणों के जरिए। तो एक तो यह है कि इसे आप इस तरह से समझ सकते हो, दूसरा क्या है, टेक्स्ट के जरिए भी हम उस समय की कुछ धार्मिक विश्वासों को जान सकते हैं, उसके लिए हमें सहारा लेना पड़ेगा किसका, पुराणों का, ठीक है। तो एक पॉइंट आपको यहां पर यह क्लियर हो गया। Yet others remains only faintly visible in textual and visual records. इसके अलावा कुछ और भी थी, ठीक है, जिन्हें ना तो साहित्यिक और ना ही दृष्टिक दस्तावेजों में उन्हें रखा गया है, यानी वो एकदम क्या हो चुकी हैं, धूमिल हो चुकी हैं। तो कुछ और भी परंपराएँ थी जो ना तो टेक्स्ट में है और ना ही विजुअल फॉर्म में अवेलेबल है, तो वो एक एकदम क्या हो चुकी है, खत्म हो चुकी। तो आप लोग ये समझ गए, इतना वाला इतना पॉइंट आपको क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, now come on to the another point.
New textual sources of this period, इस समय के जो टेक्सुअल सोर्सेस थे यानी जो ग्रंथ लिखे गए थे, जिसमें including compositions of attributed to poet saints. तो अब हम आते हैं इस पॉइंट के ऊपर कि जिस समय की हम बात कर रहे हैं यानी एट्थ सेंचुरी से एटीन सेंचुरी के, इस समय पर अगर अपना आते हैं तो इस समय पर जो धार्मिक मान्यताएं थी, जो धार्मिक विश्वास थे, और उन्हें पोएट और सेंट्स के द्वारा टेक्स्ट के रूप में क्या किया जाने लगा, कंपाइल किया जाने लगा। तो जब हम इस टाइम की बात करते हैं तो इस समय पर क्या हुए, पोएट्स हुए, ठीक है, सेंट्स हुए, संत और कवि हुए, और इन संतों ने और कवियों ने क्या किया, धार्मिक विश्वासों को, धार्मिक मान्यताओं को, भजनों को कंपाइल किया या फिर उन्होंने स्प्रेड किया। किस तरह से स्प्रेड किया, एक जगह से दूसरी जगह वो मूवमेंट करते हैं, ट्रेवल करते हैं और अपने बातों को, अपने भजनों को, अपनी मान्यताओं को, विश्वासों को वो स्प्रेड करते हैं अलग-अलग जगहों पर ट्रेवल करते हुए। और जब वो स्प्रेड करते हैं तो वो किस जरिए, किस तरीके से स्प्रेड करते हैं, तो भाई बोलकर, ओरली, ओरली अगर वो बोल रहे हैं तो किस लैंग्वेज का वो यूज कर रहे हैं, तो वो भी बात ध्यान रखना कि इस समय पर जो भक्ति संत थे, अलग-अलग जो सेंट थे, वो अलग-अलग जगहों पे ट्रेवल किया करते थे और अपनी जो धार्मिक विश्वास हैं, अपने जो Religious Beliefs हैं, ट्रेडिशंस हैं, उन्हें भजन के माध्यम से ओरली स्प्रेड किया करते थे अलग-अलग लोगों में। लेकिन यहाँ पर जब वो ओरली स्प्रेड कर रहे हैं तो ओरली स्प्रेड करते टाइम पर वो किस लैंग्वेज में कर रहे हैं, तो ध्यान रखना वर्नाक्युलर लैंग्वेज। वर्नाक्युलर लैंग्वेज का मतलब है कि क्षेत्रीय भाषा या रीजनल लैंग्वेज में वो अपनी धार्मिक मान्यताओं, विश्वासों को स्प्रेड कर रहे हैं। तो यहाँ पे जब हम इस टाइम पर आते हैं तो आप लोग क्या देख रहे हो कि new textual sources of this period include compositions attributed to poet, most of whom express themselves orally in regional, regional language used by ordinary people. अब आप बोलोगे कि सर ओरली अगर इन्होंने स्प्रेड किया है तो इनकी बातों का आज हमें कैसे पता चला, ठीक है, क्योंकि ये जो पोएट और सेंट हुए थे इन्होंने तो अपने धार्मिक मान्यताओं को, विश्वासों को ओरली स्प्रेड किया अलग-अलग जगहों पे ट्रेवल करके। लेकिन बेटा इन पोएट और सेंट के बाद इनकी जब मृत्यु हो जाती है तब इनके जो फॉलोअर्स थे, क्योंकि इनके कई सारे फॉलोअर्स बनना शुरू हो गए थे, और इनके जो फॉलोअर्स थे, ठीक है, इन फॉलोअर्स ने क्या किया, इन कवियों की, इन संतों की जो बातें थी, उनके द्वारा बात, जो बातें स्प्रेड की गई थी, जो मान्यताएं बताई गई थी, उन्हें कंपाइल किया, ठीक है। कई दिनों के बाद, कई सालों के बाद उनके फॉलोअर्स के द्वारा, उनके अनुयायियों के द्वारा उनकी बातों को कंपाइल किया गया था रीजनल लैंग्वेज में, स्थानीय भाषाओं में, ठीक है। इवन आप लोग ये बात भी ध्यान रखें कि ये जो फॉलोअर्स थे इन्होंने कई बार तो अपने जो गुरु रहे हैं, अपने जो संत रहे हैं, उनके द्वारा बताई गई मूल बातों को प्रेजेंट सिचुएशन और कंडीशन के अकॉर्डिंग चेंज भी कर दिया, उसमें बदलाव भी कर दिया, क्योंकि ये फ्लुइड था, ये कंटिन्यूअस चलने वाली, अ, एक परंपरा थी। मतलब मैं आपको ये कहना चाह रहा हूं कि इस समय पर जो धार्मिक विश्वास और मान्यताएं थी उन्हें किस तरह से स्प्रेड किया, किसने किया, तो भक्ति संतों ने अलग-अलग जगहों पे ट्रेवल करके, ठीक है। और किस तरह से किया, तो आप ओरली किया, कौन सी भाषा में, वर्नाक्युलर, यानी जैसे कहीं पर तमिल चल रही है, कहीं पर अवधी चल रही है, कहीं पर ब्रज चल रही है, कहीं पर कुछ भाषा चल रही है, तो उसमें किया, ना कि संस्कृत में किया, ठीक है। भक्ति आंदोलन की सबसे बड़ी विशेषता क्या है, भक्ति आंदोलन में भक्ति संतों ने अपनी बातों को, अपने विचारों को रीजनल लैंग्वेज में स्प्रेड किया है, अलग-अलग जगहों पर ट्रेवल करते हुए, और कई दिनों के बाद उनके फॉलोअर्स ने उनकी बातों को कंपाइल किया। उस टाइम पर वो कंपाइल नहीं हुए, बाद में उन्हें कंपाइल किया। लेकिन जब उनके जो फॉलोअर्स उसे कंपाइल कर रहे हैं, तो भाई जैसे कि कोई संत रहे होंगे, ठीक है, कोई संत रहे मान लो एट्थ सेंचुरी सीई में, और लगभग लगभग नाइन्थ सेंचुरी में उनकी बातों को कंपाइल किया जा रहा है। तो अब नाइन्थ सेंचुरी में जो पॉलिटिकल सिचुएशन है, जो सोशल सिचुएशन है, उसके अकॉर्डिंग उनकी बातों में चेंज भी किया जा रहा है, उनकी टीचिंग्स में, उनकी शिक्षाओं में बदलाव भी किया जा रहा है, ठीक है। तो ये मैं आपको बता रहा हूं कि ये जो परंपरा थी ये फ्लुइड थी, ये कंटिन्यूअस थी, ठीक है। So these compositions which were often set to music were compiled by disciples और devotees generally after the death of the poet और एंड सेंट, ठीक है। These traditions were fluid. Fluid का मतलब है कि उनकी जो बातें हैं उसमें धीरे-धीरे बदलाव भी किया गया, चेंज भी किया गया according to political economical conditions, ठीक है, सोशल कंडीशन के अनुसार। अब बात समझ में आ गई आप लोगों को, अब आगे बढ़ते हैं। नाउ अब देखिए आगे, हिस्टोरियंस ऑल्सो, अब देखिए इतिहासकारों को इन पोएट और इन संतों के बारे में अगर अच्छे से पता लगाना है तो उन्हें अच्छे से स्टडी करना होगी इन संतों के बारे में, इनके जीवन के बारे में। तो उसके लिए इतिहासकार अलग-अलग चीजों का सहारा लेते हैं, जैसे कि बायोग्राफीज, ठीक है, संतों की जो बायोग्राफीज है, और संतों की बायोग्राफीज को क्या कहा जाता है बेटा, हिजियोग्राफीज। हिजियोग्राफी मतलब होता है संत चरित्र। तो संतों के जीवन के बारे में उनके अनुयायियों ने या फिर उनके भक्तों ने जो भी लिखा है उसको क्या करते हैं, हिस्टोरियन चेक करते हैं, उसको हिस्टोरियन स्टडी करते हैं ताकि उस समय की मान्यताओं को या संतों को के जीवन को रिकंस्ट्रक्ट किया जा सके। तो इसके लिए क्या किया जाता है, उनके जो, अ, बायोग्राफीज हैं, it means हिजियोग्राफीज हैं, उसको स्टडी किया जाता है। हालांकि हिजियोग्राफीज में हर एक बात लिटरली ट्रू नहीं होती है, क्योंकि भाई डेफिनेटली अगर आप आपके गुरु के बारे में कुछ लिखोगे तो एकदम, अ, सच सच नहीं लिखोगे ना, बड़ा चढ़ा कर भी लिखोगे, ठीक है, बहुत सारी बातें बड़ा चढ़ाकर उनके सम्मान में लिखी जाएंगी। तो इतिहासकार इन हिजियोग्राफीज को स्टडी करते हुए बहुत ही ध्यान देते हैं कि उन बातों को वो ध्यान रखा जाए इतिहास को रिकंस्ट्रक्ट करने में जो सही हो, ठीक है, क्योंकि हर बात एकदम लिटरली ट्रूथ नहीं होती है। लो, अ, अनुयायियों ने अपने गुरुओं के बारे में बहुत सारी बातें बड़ा चढ़ाकर भी लिखी हुई होती है। हालांकि इन हिजियोग्राफी से पता चलता है कि पब्लिक के ऊपर या उनके अनुयायियों के ऊपर, उनके डिसिपल्स के ऊपर उन संतों का कितना प्रभाव था, कितना उनका इंपैक्ट था, ये सारी चीजें पता चलती। ठीक है, बात क्लियर आप लोगों को? This may not be literally accurate, यानी वो लिटरली एक एक अक्षर सा सत्य नहीं होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि एक भक्ति संत है, एक भक्ति संत है बारहवीं शताब्दी के, ट्वेल्थ सेंचुरी के एक भक्ति संत जो कि नयनार सेंट हैं। अलवारो नयनार संतों की परंपराओं के बारे में या इन दोनों के जो डिफरेंस है उसके बारे में पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे आप एक इमेज देख रहे हैं, एक नयनार संत जिनका नाम आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, जिनका नाम था मणिक मणिक चक्कार। तो मणिक चक्कार नाम के एक तमिल संत हैं ट्वेल्थ सेंचुरी के, जो तमिलनाडु वाले क्षेत्र में या तमिल क्षेत्र के अंदर अलग अलग जगहों पे ट्रेवल करके अपने जो भजन थे, अपनी जो तमिल भजन थे, तमिल जो हाइम्स थे, उन्हें स्प्रेड किया करते थे और अपने Religious Beliefs को एक्सपांड किया करते थे, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं ट्वेल्थ सेंचुरी ब्रॉन्ज स्कल्पचर है मणिक चकार का, डिवोटी ऑफ शिवा, यानी कि ये नयनार संत थे। देखिए अलवार और नयनार में एक बात ध्यान रखेंगे, अलवार संत जो हैं वो भगवान विष्णु के फॉलोअर माने जाते हैं और नयनार संत जो है वो भगवान शिव के फॉलोअर माने जाते हैं, ठीक है। तो ये बात आपको डिफरेंस जो है वो ध्यान रखना है। Who composed beautiful devotional songs in Tamil, इन्होंने तमिल भाषा में भक्ति जो भजन है उनका कंपाइल, उनको कंपाइल किया, उनको लिखा और उनको स्प्रेड किया अलग-अलग जगहों पे ट्रेवल करके। ये एक अ, तरीका था, ये एक ट्रेडिशन था कि संत क्या करते थे, एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल किया करते थे। ये परंपरा बहुत पुराने समय से स्टार्ट हो गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now come on to the first topic. पहला टॉपिक हमारे सामने है a mosaic of religious beliefs and practices, ठीक है। It means धार्मिक मान्यताओं और धार्मिक प्रथाओं, ठीक है, धार्मिक मान्यताओं और धार्मिक प्रथाओं की गंगा जमुनी मिलावट, ठीक है। तो अब ये गंगा जमुनी, देखिए मोइजिक का मतलब होता है मेल जोल या मिलावट या फिर समन्वय होना एक प्रकार से। तो यहाँ पर हम बेसिकली बात ये करेंगे कि भाई आप लोग जानते हैं कि अलग-अलग देवी देवता हुए और जिस पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन की हम बात कर रहे हैं, जिस पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन की हम बात कर रहे हैं, it means मैं बार-बार आपको बता रहा हूं एट्थ सेंचुरी से एटीन्थ सेंचुरी, इस पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन की हम बात करें। यहां पर आप लोग देखें इस पर्टिकुलर टाइम के बारे में अगर आप देखें तो जो रिलीजियस हिस्टोरियंस हैं, धार्मिक जो इतिहासकार हैं, उन्होंने ये पाया कि इस समय पर जो देवी देवताओं की संख्या है, ठीक है, धार्मिक आराधना में, रिलीजियस वर्शिप के समय पर देवी देवताओं की जो आराधना है उनके नंबर्स में इंक्रीमेंट हुआ है, यानी कई सारे देवी देवता और बढ़ गए हैं। पहले तो क्या थे, इंद्र, अग्नि, वरुण वैदिक पीरियड के दौरान, और जब महाजनपद काल आया, यानी कि जो हमने टॉपिक पढ़ा six century to six, six century BC to CE वाला, उस समय पर भी धीरे धीरे ब्रह्मा विष्णु महेश या फिर ब्रह्मा विष्णु और अलग अलग देवियों का उल्लेख मिलता है। लेकिन इस टाइम पर और ज्यादा देवी देवताओं की संख्या बढ़ी है। तो अगर और ज्यादा देवी देवताओं की संख्या बढ़ी है, it means कि ये क्या इंडिकेट करता है, ये, ये इंडिकेट करता है कि जो चीफ डाइटी थे, यानी कि लॉर्ड, आ, बोल सकते हैं कि भगवान विष्णु, भगवान शिवा, और जो अलग-अलग गॉडेसेस हैं, यानी जो अलग-अलग देवियां हैं, उनके जो इनकारनेशंस हैं या उनके जो रूप हैं या फिर उनके अलग-अलग जो रूप हैं, उनकी वर्शिप और ज्यादा की जा रही है, उनकी पूजा और ज्यादा की जा रही है सब कॉन्टिनेंट के अंदर, उपमहाद्वीप के अंदर। क्योंकि जो अलग-अलग हमें रूप दिखाई मिलते हैं वर्शिप के अलग-अलग एरियाज में सब कॉन्टिनेंट के, वो यही रिप्रेजेंट करते हैं कि इनके और, आ, इनकारनेशंस को मान्यता मिली, अलग-अलग स्वरूपों को मान्यता मिली, क्योंकि इतने सारे अगर अलग-अलग रूप मिलते हैं भगवान के, तो इसका मतलब ये हुआ, ऐसा इतिहासकारों का ये कहना है, ठीक है।
तो ये वाला पॉइंट मैं आप लोगों को बता रहा था कि perhaps the most striking feature of this phase, इस चरण का सबसे महत्वपूर्ण, यानी ये जो फेज हम पढ़ रहे हैं इस फेज का सबसे महत्वपूर्ण जो फीचर है, सबसे महत्वपूर्ण जो गुण है वो क्या है, increasing visibility of a wide range of gods and goddesses, यानी देवी देवताओं की जो संख्या है उसमें बढ़ोतरी हुई है, ठीक है। क्या हुई है, बढ़ोतरी हुई है। स्कल्पचर्स में, मूर्तियों में, ग्रंथों में उनकी संख्याएँ बढ़ी हैं, ठीक है। मूर्तियाँ अलग अलग देवी देवताओं की बनाई गई, टेक्स्ट में, ग्रंथों में अलग अलग देवी देवताओं के बारे में बात हुई, तो ये यहाँ पर इतिहासकारों को पता चलता है। अब ये है, इसका मतलब ये किस चीज की ओर इंडिकेट करता है, at one level this indicates, क्या इंडिकेट करता है कि जो पुराने देवी देवता थे, यानी ब्रह्मा विष्णु महेश या फिर अलग अलग देवियाँ थी, उनकी आराधना, उनकी पूजा या उनकी वर्शिप जो है वो सिर्फ ना सिर्फ चलती रही, बल्कि उसमें और ज्यादा क्या हुई, बढ़ोतरी हुई, उनके अलग अलग रूपों को मान्यता मिली, ठीक है। यही मैं आपको यहाँ पर बताना चाह रहा हूं। और जब हम यहाँ पर बात करते हैं मोइजिक यानी मिली जुली जो समन्वय जो हुआ, इंटीग्रेशन जो हुआ, वो यही है कि आप सभी जानते हो कि भगवान विष्णु जो हैं उनके अलग अलग क्या हुए, रूप हुए, ठीक है, भगवान शिव भग, और जो देवियाँ हैं। तो ओवरऑल यहाँ पर क्या हुआ, भगवान विष्णु के बारे में अगर बात की जाए तो इनके दस इनकारनेशन है, दस अवतार है, और दस अवतार जो हैं वो अलग अलग एरियाज में क्या है, काफी ज्यादा उनकी वर्शिप की जाती है, उनके प्रति लोगों की आस्था रखी जाती है, ठीक है। जैसे कि अगर हम विट्ठल, भगवान विट्ठल की बात करें तो वो महाराष्ट्र वाले रीजन में आ, आ, में उनकी आराधना होती है। वहीं अयप्पा जो भगवान है उनकी दक्षिण भारत वाले क्षेत्र में पूजा पाठ की जाती है। तो अलग अलग एरियाज में भगवान विष्णु के दस इनकारनेशन या वो जो वो जो लोकल डाइटीज थे उन्हें भगवान विष्णु के ही इनकारनेशन के रूप में, उनके ही अवतार के रूप में ट्वेल्थ सेंचुरी में मान्यता मिलने लगी। यानी एक प्रकार से इंटीग्रेशन हुआ, समन्वय हुआ, सभी लोगों ने एकजुट होकर ये मान लिया कि ये भगवान विष्णु के ही क्या है, अवतार है, <clears throat> उनका ही क्या है, एक इनकारनेशन है। तो अब हम इस इंटीग्रेशन की बात करेंगे, अब हम इस समन्वय की बात करेंगे। अभी तो आपको ये समझ में आया कि हमने यहाँ पर देखा कि भाई देवी देवताओं की संख्या में बढ़ोतरी हुई है, ये इस समय का एक महत्वपूर्ण फीचर है। और इतिहासकारों का ये कह, मानना है कि अगर ये हुआ है इसका मतलब इन देवी देवताओं की जो संख्या है वो बढ़ी है, और इनकी आराधना ना सिर्फ चलती रही बल्कि इनके और भी कई सारे रूप हुए सब कॉन्टिनेंट के अंदर जो हम ऑलरेडी जानते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आगे और आते हैं पहले टॉपिक के पहले सब टॉपिक के ऊपर, जिसका टाइटल आप लोग देख पा रहे हैं, the integration of the cult, यानी कि संप्रदायों के अंदर समन्वय होना, ठीक है। अलग अलग संप्रदायों के अंदर क्या होना, समन्वय होना। अलग अलग संप्रदाय का मतलब क्या हुआ बेटा, अलग अलग संप्रदाय का मतलब ये हुआ कि जैसे कि वैष्णव संप्रदाय है, ठीक है, वैष्णव संप्रदाय भगवान विष्णु के फॉलोअर, लेकिन भगवान विष्णु के जो फॉलोअर है उसमें भी भगवान विष्णु के दस अलग अलग अवतार हुए। तो अलग अलग अवतार जो हुए उनके मानने वाले जो अलग अलग संप्रदाय हैं उन सभी ने क्या किया, इंटीग्रेशन कर लिया, उन्होंने समन्वय कर लिया। ये सभी जो अवतार हैं ये भगवान विष्णु के ही क्या है, अवतार हैं। बात क्लियर? चलिए स्टार्ट करते हैं। अब ये इस टॉपिक को समझते हैं, सब टॉपिक को। इतिहासकार क्या कर रहे हैं, historians who have tried to understand these developments. इतिहासकार जो इन डेवलपमेंट्स को, जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि आराधना के अलग अलग स्वरूप डेवलप हुए अलग अलग देवी देवताओं की संख्या जो है वो बड़ी है। तो इसका इसको जो स्टडी करने वाले हिस्टोरियंस हैं, उनका ये मानना है कि यहाँ पे दो प्रोसेस काम कर रही थी, ठीक है? There will be two process at work दो प्रक्रियाएँ काम कर रही थी। जो इतने सारे देवी देवताओं की संख्या बढ़ी है, इसके पीछे दो प्रोसेस थी। पहली प्रोसेस क्या थी? वन वॉज़ द प्रोसेस पहली प्रोसेस क्या थी? डिसेमिनेटिंग ब्राह्मणिकल आइडियाज़ यानी ब्राह्मणिकल आइडियाज़ को और क्या किया जाना? बढ़ावा देना, ठीक है? ब्राह्मणिकल आइडियाज़ का प्रचार प्रसार किया जाना। अब ये वाला जो पॉइंट आप लोग देख रहे हैं कि भाई यहाँ पे दो प्रोसेस क्या कर रही थी? वर्क में थी at least two process at work दो प्रक्रियाएँ कार्य कर रही थी। उसमें पहली प्रक्रिया क्या थी? One was a process of disseminating Brahmanical ideas यानी ब्राह्मणिकल आइडियाज़ को वो क्या करना, प्रचार किया जाना, ब्राह्मणिकल आइडियाज़ का प्रचार करना। अब ब्राह्मणिकल आइडियाज़ का प्रचार करने वाली जो प्रोसेस थी, उसमें क्या किया जा रहा था? उसमें पुराणों के माध्यम से, ठीक है, पुराणों का जो कंपाइलेशन था उसके ज़रिए ब्राह्मणिकल आइडियाज़ को स्प्रेड किया जा रहा था, ठीक है। बात समझ में आ गई, किसके माध्यम से ब्राह्मणिकल आइडियाज़ को आगे बढ़ाया जा रहा था? पुराणों के माध्यम से। आप लोग जानते हैं पुराणों को ब्राह्मण्स के द्वारा कंपाइल किया गया और उनके अंदर ब्राह्मणों के जो विचार थे, उनके जो ट्रेडिशंस थे, उनकी जो मान्यताएँ थी, उसको बहुत अच्छी तरह से कंपाइल किया गया। अब आगे बढ़ते हैं। हालाँकि आप लोग जानते हो कि पुराणों में पुराणों के पुरा, पुराणों को रीड करना और पुराणों को लिसन यानी सुनना, ये पहले ये वुमेन्स के लिए और जो शूद्र हैं यानी कि चार वर्ण में सबसे निचला जो कैटेगरी है उनके लिए भी ये क्या था, एप्लीकेबल था। क्योंकि आप लोग जानते हो कि वैदिक ट्रेडिशंस में वेदों की जब बात आती है तो महिलाओं को और शूद्रों को उससे एक्सक्लूड किया कर दिया गया था, बाहर कर दिया गया था इन दो कैटेगरीज को। लेकिन पुराणों के बारे में आप लोग जानते हो कि पुराणों को में महिलाओं को भी शामिल किया गया और शूद्रों को भी शामिल किया, यानी वो भी इसे रीड कर सकते हैं और वो भी इसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक तो ये प्रोसेस थी जिसमें ब्राह्मणिकल आइडियाज़ को आगे बढ़ाया जा रहा था और इसमें आ जाते हैं पुराण। और दूसरी जो प्रोसेस यहाँ पे काम कर रही थी वो ये थी, at the same time the second process. Second process ये थी कि भाई जो ब्राह्मण्स या फिर जो अदर कैटेगरीज हैं सोसाइटी के, जो अदर समुदाय हैं, अदर जो कम्युनिटीज हैं, उनकी मान्यताओं को, उनके ट्रेडिशंस को एक्सेप्ट करना, उनको स्वीकार करना और ना सिर्फ़ स्वीकार करना, उसमें सुधार भी करना। और उस किसके द्वारा एक्सेप्ट करना, किसके द्वारा सुधार करना, ब्राह्मण्स के द्वारा। तो एक दूसरी प्रक्रिया जो चल रही थी वो ये चल रही थी कि ब्राह्मण्स ने क्या किया है, अदर कम्युनिटीज, अदर कैटेगरीज के विचारों को, उनकी मान्यताओं को एक्सेप्ट किया है और ना सिर्फ़ एक्सेप्ट किया है बल्कि उनकी मान्यताओं में सुधार भी किए हैं। बात क्लियर? तो दो प्रोसेस यहाँ पर काम कर रही थी। पहली प्रोसेस में तो ब्राह्मणिकल आइडियाज़ को आगे बढ़ाया जा रहा था जिसमें पुराना जाते हैं, और दूसरी प्रोसेस में क्या किया जा रहा था कि जो आ, अदर कम्युनिटीज हो गए हैं, अदर जो वर्ग हो गए हैं, उनकी धार्मिक मान्यताओं को एक्सेप्ट किया ब्राह्मण्स ने और उनमें सुधार भी किया, उसमें रीवर्क भी किया, ठीक है, ये बात क्लियर होगी। आगे बढ़ते हैं बेटा, अब कुछ इतिहासकार और भी हैं जिनका कुछ और मानना है, ठीक है, कुछ इतिहासकार और भी हैं जिनका कुछ और मानना है, और उनका यह मानना है कि ये जो डेवलपमेंट हुआ है, जो देवी देवताओं या आराधना की पद्धतियों में जो बदलाव या फिर डेवलपमेंट हुआ है, उसमें अलग अलग प्रकार जो आए हैं, उसके पीछे का एक कारण जो था वो ये था कि ग्रेट ट्रेडिशंस और लिटिल ट्रेडिशंस, इन दोनों में जो डायलॉग्स यानी इन दोनों के बीच में जो कॉम्बिनेशन है, इस वजह से ये हुआ, ठीक है। तो अब उस चीज को देखते हैं। यहां पर मैं आपको क्या बता रहा हूं कि इनफैक्ट मेनी, कई सारे लोग ये बिलीव करते हैं, many beliefs and practices were shaped through a continuous dialogue, जो कई सारे मान्यताएं या कई सारे ट्रेडिशन जो डेवलप हुए हैं, जो बने हैं, जो शेप में आए हैं, उसका कारण क्या है, कंटिन्यूअस डायलॉग, यानी लगातार डायलॉग हुआ, लगातार डिस्कशन हुआ, कॉम्बिनेशन हुआ बिटवीन ग्रेट और लिटिल ट्रेडिशन। ग्रेट ट्रेडिशंस यानी महान परंपराओं और लघु परंपराओं के बीच में लगातार क्या हुआ होने के कारण, कॉम्बिनेशन होने के कारण, इंटरेक्शंस होने के कारण इन परंपराओं का विकास हुआ। अभी ग्रेट और लिटिल ट्रेडिशंस क्या है मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन कई लोगों का या इतिहासकारों का यह मानना है कि इसके पीछे का जो कारण था वो क्या था, ग्रेट और लिटिल ट्रेडिशंस का आपस में क्या होना, कॉम्बिनेशन होना, इंटरेक्शन होना। ग्रेट ट्रेडिशंस का मतलब हो जाता है पुराणों की बात यहाँ पे कर रहे हैं, और लिटिल ट्रेडिशंस का मतलब हो जाता है कि जो अदर कैटेगरीज हैं सोसाइटी की, उनकी जो मान्यता है, उनके जो बिलीफ्स है, उनके जो ट्रेडिशंस है, उनको हमने लिटिल ट्रेडिशन माना, और पौराणिक या पुराणों की जो मान्यता है उन्हें हमने ग्रेट ट्रेडिशंस माना। इन दोनों में लंबे समय तक क्या हुआ, इंटरेक्शन हुआ, इस कारण से ये बदलाव या ये डेवलपमेंट हुआ है, ऐसा इतिहासकारों का मानना। आगे बढ़ते हैं। नाउ अब इसका एक उदाहरण भी आप लोग देखिए, इसका एक एग्जाम्पल भी हमें देखने को मिलता है, बहुत ही सूटेबल एग्जाम्पल आपके सामने है। आप लोगों ने उड़ीसा के अंदर पुरी में जो भगवान जगन्नाथ हैं उनके बारे में सुना होगा। तो भगवान जगन्नाथ की जो मंदिर है पुरी के अंदर, उड़ीसा के अंदर, जिसमें तीन देवी देवताओं के चित्र आप लोग देख रहे हैं। भगवान जगन्नाथ जो कि एक्सट्रीम राइट में है, यानी कि एक्सट्रीम राइट का मतलब होता है यहाँ पर है। इसके अलावा उनकी सिस्टर सुभद्रा और उनके भाई बलभद्र। तो ट्वेल्थ सेंचुरी के अप्रोक्स, बारहवीं शताब्दी के आसपास जो भगवान जगन्नाथ हैं, it means lord of the world, यानी पूरी दुनिया के स्वामी जिनको माना जाता है, इनके बारे में या इनको स्वीकृत कर लिया गया, इनको एक्सेप्ट कर लिया गया भगवान विष्णु के एक इनकारनेशन के रूप में, ठीक है, कि भगवान विष्णु के ही एक क्या है रूप है, उनके ही एक क्या है इनकारनेशन है, ठीक है। और यहां पर अगर आप देखिए, देखेंगे तो अगर हम इस स्टेच्यू को या इस भगवान की मूर्ति को अगर कंपेयर करें, जो हमने चैप्टर नंबर फोर पढ़ा था और 4.26 आपने एक इमेज देखी होगी दशावतार मंदिर में भगवान विष्णु की शेषनाग के ऊपर आराम करते हुए, रेस्ट करते हुए एक स्टेच्यू देखा। अगर उस स्टेच्यू और इस भगवान विष्णु के स्टेच्यू को या फिर जगन्नाथ जी के स्टेच्यू को अगर तुलना करें तो हमें बहुत सारे डिफरेंस देखने को मिलते हैं। और not only in this case, अगर हम बाकी सब कॉन्टिनेंट के अंदर अलग अलग जो इनकारनेशन है भगवान विष्णु के जो दस अवतार हैं उनसे भी कंपेयर करें तो हर जगह पर हमें अलग अलग डिफरेंस देखने को मिलेगा, ठीक है।
तो ये वाला पॉइंट ध्यान रखें। और ये सबसे महत्वपूर्ण एग्जाम्पल है, एक महत्वपूर्ण उदाहरण है ग्रेट ट्रेडिशंस और लिटिल ट्रेडिशंस के बीच में होने वाले कॉम्बिनेशन का। तो यहाँ पर आपको वही बताया जा रहा है कि one of the most striking example, एक बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण इस चीज का क्या है ऑफ दिस प्रोसेस, जो ग्रेट और लिटिल ट्रेडिशंस में जो इंटरेक्शन हुआ उस चीज का क्या है एविडेंट इन पूरी, पूरी उड़ीसा के अंदर, वेयर द प्रिंसिपल डाइटी, जो प्रिंसिपल डाइटी है, जो मुख्य देवता है, वो ट्वेल्थ सेंचुरी तक आते आते उनको मान लिया गया है भगवान विष्णु के एक स्वरूप के रूप में, उनके एक इनकारनेशन के रूप में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर आते हैं। यहाँ पर देखिए such instance of integration are, अच्छा अब ये, जो इंस्टेंस, ये जो उदाहरण आपने देखे इंटीग्रेशन के समन्वय के, कि भाई भगवान विष्णु के जो अलग-अलग अवतार हैं उनको ये मान लिया गया है कि ये भगवान विष्णु के ही क्या है इनकारनेशन है, उन्हीं के क्या है रूप है। लेकिन इस प्रकार के एग्जाम्पल, इस प्रकार के उदाहरण आपको सिर्फ पुरुष देव, पुरुष देवताओं में ही नहीं देखने को मिलेगा, ये फीमेल यानी कि देवियों में भी देखने को मिलेगा, ठीक है। देवियों के रूप में भी इस प्रकार का इंटीग्रेशन देखने को मिलता है। अगर हम देवियों की आराधना पद्धति की बात करें यानी उनकी वर्शिप मेथड्स की बात करें तो क्या किया जाता है, पत्थरों के रूप में या पत्थरों पर सिंदूर पोतकर उनकी आराधना की जाती है, ठीक है। और पुराणों में जो लोकल डाइटीज हैं यानी स्थानीय जो देवियां हैं उन्हें चीफ डाइट, चीफ जो डाइटीज हैं यानी मुख्य जो देवता हैं, ठीक है, उनकी पत्नियों के रूप में उनको कंसीडर किया गया। जैसे कि आप लोग जानते हैं भगवान विष्णु, तो भगवान विष्णु की जो वाइफ है यानी देवी पार्वती, देवी लक्ष्मी, और उसी तरह भगवान शिव है तो उनकी जो वाइफ है उन, उन्हें भी जो लोकल डाइटीज हैं लाइक देवी पार्वती जी के रूप में उनको मान, मान, मान लिया गया। यानी पुराणों के अंदर जो लोकल गॉडेसेस हैं उन्हें चीफ डाइटीज की पत्नियों के रूप में मान्यता दी गई है, यानी ये, ये माना गया है, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट क्लियर हो गया कि ये जो इंटीग्रेशन है, ये जो समन्वय है, वो हमें देवी आराधना में भी देखने को मिलता है, सिर्फ पुरुष देवताओं में ही ये समन्वय इंटीग्रेशन नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, now come on to the another point. अब जैसे मैंने आपको बताया था कि ग्रेट और लिटिल ट्रेडिशंस यानी महान और लघु परंपरा, अब इस चीज को थोड़ा सा और डिटेल में देखते हैं, आखिर ये टर्म्स किस तरह से डेवलप हुए और ये टर्म किसने कॉइन किए, इस पॉइंट को देखते हैं। ट्वेल्थ सेंचुरी के अंदर एक इतिहासकार हुए, एक सोशोलॉजिस्ट, समाजशास्त्री हुए, जिनका नाम था रॉबर्ट, जिनका नाम था रॉबर्ट रेडफील्ड। तो रॉबर्ट रेडफील्ड ने ये जो टर्म है ग्रेट और लिटिल ट्रेडिशन, इनको कॉइन किया और इनको डिस्क्राइब किया। किस तरह से डिस्क्राइब किया ये देखिए। तो रॉबर्ट रेडफील्ड ये बताते हैं कि जो किसान समुदाय था, जो पीजेंट सोसाइटीज थी, यानी जो किसान समुदाय था, वो कुछ ट्रेडिशंस को फॉलो करते थे। अब कुछ ट्रेडिशंस उनके जो थे वो ऐसे ट्रेडिशंस थे जिनको हाई कैटेगरीज के जो लोग हैं वो भी फॉलो कर रहे थे, जैसे राजा हो गए, प्रीस्ट यानी कि जो पुजारी हैं, ब्राह्म, पंडित वगैरह हैं, ब्राह्मण्स वगैरह हैं, उन ट्रेडिशंस को पीजेंट कैटेगरीज या पीजेंट सोसाइटीज के लोग फॉलो कर रहे थे। इसके अलावा पीजेंट सोसाइटीज के जो लोग हैं वो अपने कुछ ट्रेडिशंस को भी फॉलो कर रहे थे। अब मैं आपको यहाँ पे लिखकर बताता हूं, देखिए इस तरह से कि पीजेंट सोसाइटीज, यानी जो किसान समुदाय है, ये दो प्रकार की रिलीजियस बिलीफ्स या ट्रेडिशंस या प्रैक्टिसेस को फुलफिल कर रहे हैं, प्रैक्टिसेस को फॉलो कर रहे हैं। एक तो वो प्रैक्टिस जो कौन भी फॉलो करते हैं, एक हमारे किंग्स हो गए, राजा महाराजा हो गए, प्रीस्ट, ब्राह्मण्स, ठीक है। तो ब्राह्मण, प्रीस्ट, ब्राह्मण्स वगैरह, किंग्स वगैरह, ये लोग जिन मान्यताओं को, बिलीफ्स को, ट्रेडिशंस को फॉलो कर रहे हैं, उनको भी ब्राह्मण फॉलो कर रहे हैं, इस, आ, उनको भी पीजेंट्स फॉलो कर रहे हैं। इसके अलावा पीजेंट्स अपनी सेल्फ, अपनी खुद की भी कुछ बिलीफ्स को, कुछ मान्यताओं को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, उनको भी वो प्रैक्टिस में ला रहे हैं। तो बेटा यहां पर आप लोग देखें कि इन प्रैक्टिसेस को क्या कहा गया, ग्रेट ट्रेडिशंस यानी महान परंपराएं, और इनकी जो खुद की प्रैक्टिसेस थी उनको क्या माना गया, लिटिल ट्रेडिशंस यानी कि लघु परंपराएं, ठीक है। और साथ ही साथ क्या हुआ कि ग्रेट और लिटिल ट्रेडिशंस में लगातार क्या होने के कारण, इंटरेक्शन होने के कारण उन प्रथाओं में, उन प्रैक्टिसेस में समय के साथ ग्रेजुअली चेंजेस भी आए, बदलाव भी आए, डेवलपमेंट भी हुए। तो ये यहां पर बताया है किसने हमें, रॉबर्ट रेडफील्ड ने, रॉबर्ट रेडफील्ड के द्वारा इस तरह से ग्रेट और लिटिल ट्रेडिशंस को एक्सप्लेन किया गया। उन्होंने ये बताया कि ट्वेल्थ सेंचुरी के आसपास जो किसान समुदाय थे वो कुछ प्रथाओं का, का पालन करते थे, जिसमें कुछ प्रथाएं तो राजा महाराजाओं, ब्राह्मण्स, प्रीस्ट के द्वारा भी फॉलो की जाती थी, यानी उन्हीं प्रथाओं को फॉलो कर रहे थे जिन्हें ग्रेट ट्रेडिशंस, और कुछ अपनी खुद की भी परंपराएं थी जिनको फॉलो कर रहे थे, जिन्हें लिटिल ट्रेडिशन। लेकिन लंबे समय में इन दोनों ही परंपराओं में आपस में इंटरेक्शन हुआ, जिस कारण से उनमें चेंजेस और बदलाव भी आए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, now come to the another point, आगे आते हैं। यहीं पर अगला पॉइंट, अगला टॉपिक आ रहा है 1.2 डिफरेंसेस एंड कॉन्फ्लिक्ट, यानी कि डिफरेंस का मतलब हो जाता है भेद और कॉन्फ्लिक्ट का मतलब हो जाता है विवाद। तो भेद और विवाद को समझते हैं, आखिर किनके डिफरेंस की बात हो रही है और किनके विवाद की बात हो रही है। तो बेटा यहां पर हम जो डिफरेंसेस की बात कर रहे हैं, जो विवादों की बात कर रहे हैं, उसमें आप ये समझें कि एक तो गोडेसेस की यहाँ पे बात हो रही है, एक वैदिक और एक पौराणिक लिटरेचर की बात हो रही है, यानी एक वैदिक परंपरा, एक पौराणिक परंपरा। इसके अलावा कुछ अदर रिलीजियस ट्रेडिशंस भी हैं, लाइक लाइक बुद्धि बुद्धिज्म है और जैनिज्म है। तो इस तरह से हम इस नई पद्धति में और जो पुरानी पद्धति है उनमें जो डिफरेंस है, उनमें जो कॉन्फ्लिक्ट है, उसको समझेंगे। So often associated with the goddesses were forms of worship that were classified as tantric. एक पॉइंट यहाँ पे ध्यान रखें कि अक्सर जो देवी आराधना की पद्धति है उसे तांत्रिक के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? तांत्रिक के नाम से। किनकी आराधना, किनकी वर्शिप मेथड्स को? देवियों की आराधना की जो पद्धति है उसे किस नाम से जाना जाता है? तांत्रिक के नाम से। और ये जो तांत्रिक मेथड है, तांत्रिक जो पद्धति है वर्शिप की, इसने आ, इसने बुद्धिज्म को भी प्रभावित किया है। सब कॉन्टिनेंट में काफी ज्यादा सेवरल पार्ट्स में ये फेमस हुआ है। और जैसे मैंने बताया ना कि सेब परंपरा जो है, सेब ट्रेडिशंस जो है, उसमें उसको भी काफी इन्फ्लुएंस किया, बुद्धिज्म को भी काफी इन्फ्लुएंस किया तांत्रिक वर्शिप ने। तांत्रिक वर्शिप जिसमें जादू या फिर इस तरह की चीजें होती है, तो तांत्रिक वर्शिप जो है उसे किसके साथ एसोसिएट किया जाता है? देवी, देवी यानी गॉडेसेस वर्शिप के रूप में उसे एसोसिएट किया जाता है। लेकिन इस परंपरा ने सब कॉन्टिनेंट के सेवरल पार्ट को इन्फ्लुएंस किया, शैव परंपरा को भी इन्फ्लुएंस किया। आप लोग जानते हैं भगवान शिव की जो आराधना है उसमें भी कुछ इस तरह से आपको लगेगा जिसमें जादू या फिर तांत्रिक इस तरह की चीजें होती है। इसके अलावा दूसरा आप लोग जानते हैं कि जो बुद्धिज्म है, तो बुद्धिज्म में भी हीनयान, महायान और एक और शाखा जिसे वज्रयान कहा जाता है, और वज्रयान जो बुद्धिस्ट है उन्हें तांत्रिक बुद्ध ही कहा जाता है। <coughs> तो ये जो तांत्रिक पद्धति है इसने सब कॉन्टिनेंट का जो एक बड़ा हिस्सा है उसे प्रभावित किया, उसको क्या किया, इन्फ्लुएंस किया। जैसे मैंने अभी आपको बताया southern part, northern part, eastern part को काफी इन्फ्लुएंस किया। आगे बढ़ते हैं, लेकिन लंबे समय के बाद, ठीक है, जैसे मैंने बताया आप लोगों को अलग-अलग ट्रेडिशंस को इसने इन्फ्लुएंस किया, लेकिन लगभग लंबा समय जब बीता तो फाइनली ये जो अलग-अलग जो भी नाम है तांत्रिक वगैरह जो पद्धति है उसे हिंदू के रूप में क्लासीफाई कर लिया गया, उसको मान्यता दे दी गई कि यानी ये एसोसिएटेड है या फिर रिलेटेड है पूरी तरह किससे, हिंदू से, ठीक है। लंबे समय के बाद, सालों के बाद, all these beliefs and practices would come to be classified as Hindu, यानी इसे हिंदू के रूप में मान्यता मिल गई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब जब हम डिफरेंस की बात कर रहे हैं, जब हम डिफरेंस या विवाद या फिर कॉन्फ्लिक्ट की बात कर रहे हैं, तो आप लोग जानते हैं कि पौराणिक मान्यताएं और पहले से चलने वाली वैदिक मान्यताएं, इन दोनों में अगर हम डिफरेंस की बात करें, अगर हम इनको कंपेयर करते हैं तो हमें स्पष्ट डिफरेंस यानी साफ-साफ हमें स्टार्क डाइवर्जेंस शो होने लगेंगे, दिखने लगेंगे। आप लोग जानते हैं, चलिए एक एक करके सबसे पहले पौराणिक ट्रेडिशंस की बात करें। पुराणों की परंपरा में जो चीफ डाइटी है, जो मुख्य देवता है, वो कौन है? वो है आपके ब्रह्मा, विष्णु, महेश। लेकिन जब पौराणिक ट्रेडिशंस डेवलप हुआ, जब पौराणिक मान्यताएं विकसित हुई, तो पुराने जो देवता थे, ठीक है, यानी इंद्र, अग्नि और वरुण, वो लगभग लगभग क्या हो गए, मार्जिनल हो गए, यानी कि उन्हें एक ना तो टेक्स्ट में और ना ही विजुअल रिप्रेजेंटेशन में उनको शामिल किया गया, यानी ना ही मंदिर बनाए गए, मूर्तियां बनाई गई और ना ही टेक्स्ट में, ग्रंथों में उनके बारे में बातें लिखी गई। तो जब हम पौराणिक ट्रेडिशंस में आते हैं तो पौराणिक ट्रेडिशंस यानी पौराणिक परंपरा वाले दौर में जो वैदिक डाइटीज थे, यानी जो वैदिक देवी देवता थे, इंद्र, अग्नि और वरुण, वो पूरी तरह से क्या हो गए, मार्जिनलाइज हो गए हैं, यानी अब उन्हें ना तो टेक्स्ट में और ना ही उन्हें विजुअल रिप्रेजेंटेशन में शामिल किया जा रहा है, मूर्तियां बनाई जा रही, ना ही मंदिर बनाए जा रहे हैं, ठीक है।
रेयरली विजिबल, यानी बहुत ही रेयरली दिखाई देते हैं। Then however in spite of these obvious हालाँकि इन सारे डिफरेंसेस के बावजूद, इन सारे भिन्नताओं के बावजूद भी पुराणों के अंदर ये मान्यता है कि वेद अथॉरिटेटिव टेक्स्ट है, वेदों की अथॉरिटी को एक्सेप्ट किया गया, ठीक है। पुराणों ने फिर भी वेदों की अथॉरिटी को एक्सेप्ट किया, भले ही वो आ, बे, वैदिक जो देवी देवता हैं उनके आ, बारे में ज्यादा कुछ लिखा नहीं गया, उनके बारे में मंदिर या मूर्तियाँ नहीं बनाई गई, लेकिन फिर भी वेदों को अथॉरिटी मानी गई। अब वैदिक मान्यताओं की बात करते हैं भाई, a glimpse of Vishnu, Shiva and goddesses in the Vedic mantras. हमें वैदिक मंत्रों में भगवान विष्णु के, भगवान शिव के और देवियों के उच्चारण मिलते हैं, लेकिन जिस तरह से, जिस ब्रॉडली, जिस तरह ब्रॉडली उनका उल्लेख हमें पुराणों में मिलता है, उस तरह का उस या उस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर नहीं किया गया। ये डिफरेंस बता रहा हूं किसके, वैदिक और पुराण, पुराण, पुराण और वेदों में जो डिफरेंस है या उन परंपराओं में जो डिफरेंस है, तो आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर इन देवी देवताओं को मार्ज, मार्जिनल कर दिया गया, और यहाँ पर जो यहाँ के देवी देवता थे यानी कि कौन कौन से, ब्रह्मा, विष्णु और महेश, उनके बारे में बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन कभी कभार हमें कोई मंत्र में मिल जाते हैं, में उनका उल्लेख मिल जाता है या उनकी झलक मिल जाती है। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि जिस तरह से ब्रॉडली कॉन्टेक्स्ट में उनका उल्लेख पुराणों में है उस तरह से उनका उल्लेख वेदों में नहीं है, ठीक है। तो ये हो गए दोनों के बीच के डिफरेंस जो आपको दिखाते हैं स्पष्ट, यानी साफ साफ हमें स्पष्ट डिफरेंस हमें दिखाई देते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब बेटा इसके अलावा मैं आप लोगों को बता दूँ कुछ कॉन्फ्लिक्ट भी हैं, ठीक है, सम टाइम कॉन्फ्लिक्ट एज वेल, तो विवाद भी है। कैसे विवाद है, अब आप लोग जानते हो कि भाई एक व्यक्ति है जो वैदिक परंपरा में मान्यता रखता है, एक व्यक्ति है जो पौराणिक परंपरा में मान्यता रखता है, तांत्रिक परंपरा में मान्यता रखता है, तो विवाद तो होगा क्योंकि दो मान्यताओं को मानने वाले लोग हो गए। तो अब वैदिक मान्यताओं में जिसका विश्वास है, जो पूरी तरह से वैदिक वैल्यू मान्यताओं को वैल्यू करता है, वो ये मानेगा कि जब आराधना की जाती है, जब वर्शिप की जाती है तो यज्ञ होने चाहिए, मंत्रों का उच्चारण होना चाहिए, क्योंकि वैदिक परंपरा में यज्ञ का बड़ा महत्व था, मंत्रों का उच्चारण किया जाता था, जैसे अलग अलग जो वेद है उनमें मंत्रों का उल्लेख मिलता है, ऋचाओं का वर्णन मिलता है। <coughs> तो ओवरऑल यहाँ पर कहने का मतलब ये हो रहा है कि जो वैदिक वैल्यूज को इंपॉर्टेंस देते हैं वो इस चीज को बहुत ज्यादा क्या कर देंगे, कंडेम करेंगे। अगर आप पूजा कर रहे हैं, अगर आप पूजा पद्धति कर रहे हैं, अगर आप वर्शिप कर रहे हैं और अगर यज्ञ नहीं कर रहे हैं और अगर मंत्रों का उच्चारण नहीं कर रहे हैं, तो वो इस तरह की वर्शिप को, इस तरह के मेथड को क्या करेंगे, कंडेम करेंगे, ठीक है। वही ऐसे लोग जो तांत्रिक प्रैक्टिस को मानते हैं, तांत्रिक पद्धति को मानते हैं, वो वेदों की अथॉरिटी को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, ठीक है, वो वेदों की अथॉरिटी को नहीं मानते हैं। तो एक डिफरेंस या एक कॉन्फ्लिक्ट आपको दिखाई देगा यहाँ पे। On the other hand those who engaged in tantric practice frequently ignore the authority of Vedas, वो वेदों की अथॉरिटी को नहीं मानेंगे।
ठीक है। ऑल्सो डिवोटीज ऑफन, अच्छा जो भक्तजन है, जो डिवोटीज हैं, वो भी अपने जो चूजन डाइटी है उन्हें सुप्रीम मानेंगे, ठीक है, कि नहीं, जैसे कि ब्रह्मा विष्णु और महेश या फिर अलग अलग देवियाँ हैं, तो उनको क्या मान लिया जाएगा भक्तों के द्वारा कि ये हमारे सुप्रीम गॉड हैं, क्योंकि डेफिनेटली उन्होंने एक गॉड को चूज कर लिया है, तो वो उनके लिए क्या हो गए, सुप्रीम डाइटी हो गए, ठीक है। इसके अलावा बेटा जो अदर ट्रेडिशंस थे उनके साथ भी कॉन्फ्लिक्ट होता है, हालाँकि स्पष्ट यानी कि साफ साफ विवाद नहीं दिखता है, ओपन कॉन्फ्लिक्ट नहीं दिखाई देता, लेकिन टेंशन उनके साथ भी थी, यानी ब्राह्मण बुद्धिज्म के या जैन परंपराओं के साथ भी विवाद थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट, अब यहाँ पे है the traditions of Bhakti need to be located within this context. अब भक्ति परंपराओं को पढ़ते समय हमें कुछ खास कॉन्टेक्स्ट ध्यान में रखना चाहिए, यानी ये जो भक्ति की परंपरा जो हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे इस पर्टिकुलर फेज के अंदर, इस पर्टिकुलर टाइम जो आठवीं से अठारहवीं शताब्दी है, <clears throat> उस दौर में जो भक्ति परंपराएँ विकसित हुई हैं उसको पढ़ते समय हमें एक खास कॉन्टेक्स्ट को ध्यान में रखना चाहिए, एक खास विचार हमारे माइंड में रेडी रहना चाहिए। और वो विचार ये है कि <clears throat> जिस समय की हम बात कर रहे हैं यानी आठवीं से अठारहवीं शताब्दी, इससे पहले लगभग एक हजार साल तक का तक की पूजा की आराधना की एक पद्धति रही है। इससे एक हजार साल पहले से ही लोग पूजा कर रहे थे, आराधना कर रहे थे, उसकी एक पर्टिकुलर मेथड्स वो रही है। तो अब उसका इंपैक्ट तो पड़ेगा ही ना इस टाइम पर, ठीक है, जिस टाइम को हम पढ़ रहे हैं वो ये वाला टाइम है, लेकिन इससे पहले एक हजार साल पहले से, जिसे हमने सिक्स सेंचुरी से सिक्सटीन सेंचुरी की बात करें तो ये एक हजार साल हो गए, इससे पहले भी वैदिक पीरियड रहा था, तो इस समय पर भी तो एक पूजा पाठ की पद्धति हमारे देश में चल रही थी, और अब इस समय पर एक नया <clears throat> सिस्टम डेवलप हो रहा है, तो इन चीजों का भी एक इंपैक्ट यहाँ पर रहेगा, क्योंकि पहले से ही आराधना की एक पद्धति, पूजा की, वर्शिप की एक मेथड्स प्रैक्टिस में थी। क्या प्रैक्टिस में, किस तरह की मेथड प्रैक्टिस में थी हजार सालों से, जैसे कि <clears throat> मंदिरों के अंदर देवी देवताओं की मूर्तियाँ स्थापित की जाती थी और उन मूर्तियों की पूजा की जाती थी, ठीक है। मंदिरों में भजन या भक्ति भाव किया जाता था और जो भक्तजन है वो एकदम तल्लीन हो जाया करते थे, एक प्रकार से पूरे डूब जाया करते थे अपने अपने डाइटी, अपने देव देवी देवताओं की आराधना <coughs> आराधना में। इसके अलावा आप लोग देखें कि भजन वगैरह गाए जाते थे, ठीक है, भक्ति भाव की जाती थी। और ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगा शैव परंपरा में, वैष्णव परंपरा में, यही चीज तो होता है, भजनों को गाया जाता है मंदिरों के अंदर या फिर अलग-अलग जगहों पे ट्रेवल करके साधु संत क्या करते हैं, भजन गाते हैं। तो ये पहले से भी चल रहा था, हजार साल से इस प्रकार की आराधना की पद्धति हमारे सब कॉन्टिनेंट में चल रही थी। तो जब आप इस पर्टिकुलर टाइम में जो आराधना की पद्धति या फिर वर्शिप मेथड्स जो इवॉल्व हुई है, डेवलप हुई है, जब आप उसकी बात करते हो तो थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट आपको ये भी देख लेना चाहिए कि हजार साल से भी एक पर्टिकुलर मेथड चल रही थी आराधना की पूजा पद्धति की, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now come on to the topic number two. तो बेटा टॉपिक नंबर टू में आते हैं। अब टॉपिक टू जो है वो भी काफी लेंदी है। इसमें देखिए क्या हमारा टाइटल है, <clears throat> पोएम्स ऑफ प्रेयर यानी कि आराधना की कविताएँ, अर्ली ट्रेडिशंस ऑफ भक्ति और भक्ति की प्रारंभिक परंपराएँ, ठीक है, भक्ति की प्रारंभिक परंपराएँ, अर्ली ट्रेडिशंस ऑफ भक्ति, इसके अलावा पोएम्स ऑफ प्रेयर यानी आराधना की कविताएँ। <clears throat> अब यहाँ से हम जो स्टार्ट करेंगे <clears throat> इसमें हम बात करेंगे कि भाई देखिए जो ये वर्शिप मेथड्स इवॉल्व हो रही हैं, आराधना की ये जो पद्धतियाँ इवॉल्व हो रही हैं, डेवलप हो रही हैं, ठीक है, जो डिफरेंट वर्शिप मेथड्स इवॉल्व हो रही हैं वो ग्रेजुअली हो रही हैं। क्या हो रही है? धीरे धीरे ग्रेजुअली डेवलप हो रही है। और कई बार आप लोग ये देखेंगे कि कई बार जो पोएट और सेंट थे वो इस तरह के लीडर्स बन गए, इस तरह के लीडर्स के रूप में वो उभरे कि उनके इर्द गिर्द, उनके आसपास पूरी की पूरी कम्युनिटी बन गई, पूरा का पूरा एक समुदाय बन गया। इतने ज्यादा उनके फॉलोअर्स बन गए कि एक पूरा धर्म भी बन गया। कई बार ये भी हुआ, जैसे कि गुरु नानक देव जी की बात करें तो उनके जो फॉलोअर्स हैं उनका एक पूरा धर्म बन गया, सिख धर्म के रूप में जानते हैं। इसी प्रकार कबीर दास जी हैं तो उनके फॉलोअर्स का भी एक ग्रुप बन गया, एक समुदाय बन गया, जिसे हम कबीरपंथी समुदाय के रूप में जानते हैं। तो कई बार जो भक्ति संत हैं उनके आ, वो इतने फेमस हुए, वो इस तरह के लीडर्स के रूप में उभरे कि उनके अनुयायियों का एक पूरा का पूरा समुदाय बन गए, एक पूरी की पूरी कम्युनिटी बन गई, ठीक है। In course of the evolution, जब वर्शिप यानी आराधना की जब पद्धतियाँ विकसित हुई तो कई बार जो धार्मिक पोएट थे, संत थे, वो ऐसे लीडर के रूप में उभरे कि उनके आसपास एक समुदाय बन गया उनके अनुयायियों का, उनके डिवोटीज का, ठीक है। हालाँकि कई सारी धार्मिक या भक्ति परंपराओं में ब्राह्मण्स अभी भी इंटरमीडिएटरी यानी बिचौलियों के रूप में बने रहे थे, ठीक है। लेकिन फिर भी भक्ति आंदोलन की या भक्ति परंपराओं में सबसे खास बात यह है कि महिलाओं को और शूद्रों को भी शामिल किया गया। जबकि आप लोग जानते हैं कि ब्राह्मणिकल जो ट्रेडिशंस थे, ब्राह्मणिकल जो परंपराएँ थी, उसमें महिलाओं को और शूद्रों को इनकारनेशन नहीं मिलेगा, सॉरी उनको लिबरेशन नहीं मिलेगा, उनको मुक्ति नहीं मिलेगी, ये माना जाता है। लेकिन यहाँ पर जब भक्ति आंदोलन शुरू हुआ, जब ये वाला पर्टिकुलर पीरियड शुरू हुआ, तब यहाँ पर महिलाओं को और शूद्रों को भी इस इन परंपराओं में शामिल कर लिया गया, इंक्लूड कर लिया गया था, ठीक है। और यही इस आंदोलन की अगर सबसे महत्वपूर्ण अगर विशेषता की बात की जाए तो इस भक्ति आंदोलन की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि अलग-अलग कैटेगरी के जो लोग थे या साधु संत थे वो इस आंदोलन के हिस्सा थे, यानी हर एक समुदाय के लोग भक्ति आंदोलन में शामिल हुए। यही इस आंदोलन की सबसे बड़ी खासियत है, सबसे बड़ी विशेषता है, ठीक है। तो आप लोग देखेंगे कि what also characterised traditions of Bhakti was remarkable diversity, यानी डाइवर्सिटी है, बहुत ज्यादा भिन्नता है, अलग-अलग लोग जो है वो इस आंदोलन के हिस्सा रहे हैं, शामिल हुए हैं इस भक्ति परंपरा में। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> Now यहीं पर आप लोग देखिए, कई इतिहासकारों का मानना है, हिस्टोरियंस हैं जो धार्मिक इतिहासकार हैं, उन्होंने इस भक्ति आंदोलन को ब्रॉडली दो कैटेगरी में क्लासिफाई किया। एक सगुण जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, सगुण भक्ति शाखा, और एक निर्गुण भक्ति शाखा, ठीक है। और बेटा ये एकदम जब ये भक्ति आंदोलन एकदम अपने एकदम एक्सट्रीम पोजीशन पर था, जब अपने एकदम सही स्तर पर था, उस समय पर ये डिवीजन हुआ था सगुण और निर्गुण, अराउंड सिक्सटीन सेंचुरी, पंद्रहवीं से सोलहवीं शताब्दी के आसपास। अभी सगुण और निर्गुण क्या है उस बात को समझें। देखिए सगुण भक्ति शाखा जो है इसमें एक ऐसे ईश्वर की आराधना की जाती है, एक ऐसे ईश्वर की कल्पना की जाती है जिनका एक मूर्त रूप है, यानी जिनकी एक मूर्तियां बनाई गई हैं, ठीक है, जिनकी मूर्ति के रूप में जिनकी पूजा की गई है। जबकि जो निर्गुण भक्ति शाखा है उसमें मान्यता की गई है एक ऐसे देवता की, एक ऐसे ईश्वर की, एक ऐसे ब्रह्म की जिसकी मूर्ति नहीं बनाई जा सकती, जिसका कोई रूप नहीं है, यानी निर्गुण और निराकार है वो, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए, जब हम सगुण की बात करते हैं तो सगुण शाखा के अंदर, सगुण परंपरा के अंदर ऐसे देवता के ऊपर फोकस किया गया है जो स्पेसिफिक डाइटी है, एक मुख्य या एक स्पेसिफिक डाइटी है लाइक शिवा, विष्णु और उनके जो अवतार हैं गॉडेसेस एंड देवी, ठीक है। ऑल ऑफन कॉन्सेप्चुलाइज्ड इन, यानी इन सभी को मूर्त रूप दिया जा सकता है, यानी उनकी मूर्तियां बनाई जा सकती हैं मेल और फीमेल के रूप में। एंड then अदर हम आते हैं निर्गुण भक्ति शाखा की ओर, तो निर्गुण भक्ति शाखा एक प्रकार से एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म ऑफ गॉड की बात करता है, यानी कि ऐसा ईश्वर जिसकी ना तो आकार आकृति है, जिसका ना तो कोई रूप है, ना तो मूर्ति बनाई जा सकती है, ना ही कोई रूप दिया जा सकता है, वो एक निर्गुण है, वो एक निराकार है, कोई आकार नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से जब ये आंदोलन अपने एकदम पीक पर था, उस समय पर आंदोलन में दो ब्रॉड कैटेगरीज डेवलप होती हैं, एक निर्गुण और एक सगुण। जैसे कबीर दास जी जो हैं वो निर्गुण भक्ति शाखा के एक संत हैं, उसी प्रकार गुरु नानक देव जी निर्गुण भक्ति शाखा के एक संत हैं। लेकिन अगर मीराबाई की बात की जाए जो कृष्ण भक्ति में लीन थी, इसके अलावा कई सारे और भी हैं जैसे रामदास जी हैं या फिर तुलसीदास जी हैं, तो वो जो संत हैं वो आपके सगुण भक्ति शाखा के संत हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now come on to the another point. अब आते हैं बेटा 2.1 जिसमें हम बात करेंगे अलवारो नयनार संत ऑफ तमिलनाडु। तो यहाँ पे बस इतनी सी बातें हैं कि भाई ये जो भक्ति आंदोलन का ओरिजिन हुआ है ये कहाँ से हुआ, ये हुआ साउथ इंडिया। साउथ इंडिया में कहाँ से? तमिल क्षेत्र से, तमिलनाडु वाला क्षेत्र बोल सकते हो या फिर तमिल क्षेत्र बोल सकते हो, क्योंकि उस समय का तमिल क्षेत्र, उसमें तमिलनाडु आज का, उस समय का कर, आज का कर्नाटका, आज का केरला, आज का आंध्र प्रदेश का भी कुछ हिस्सा शामिल था। तो तमिल एरियाज के अंदर कुछ संत हुए जिन्हें हम बोलते हैं अलवार और नयनार संत।
अलवार संत जो भगवान विष्णु के फॉलोअर्स हैं, यानी कि वो भगवान विष्णु में अपनी आराधना रखते हैं, और नयनार संत जो भगवान शिव में अपनी आराधना रखते हैं। तो इस तरह दक्षिण भारत के तमिल क्षेत्र में बारह अलवार और लगभग 63 नयनार सेंट हुए। और इन संतों के बारे में आप लोग ध्यान रखें कि ये संत अपने जो चूजन डाइटी हैं, यानी किसी ने भगवान विष्णु को चूज किया है, किसी ने भगवान शिव को चूज किया है, तो अपने चूजन डाइटीज के जो भजन थे उन्हें अलग अलग जगहों पे ट्रेवल करके स्प्रेड किया करते थे, बोला करते थे अब तमिल भाषा में, यानी रीजनल लैंग्वेज में। ठीक है, बात समझ में आ गई। जब ये अलग अलग जगहों पे ट्रेवल किया करते थे तो उन्होंने कुछ स्थानों को पवित्र स्थान के रूप में मान्यता दे दी कि भाई ये जो स्थान है ये एक पवित्र स्थान है और हमारे जो डाइटी है, हमारे जो देवता हैं, उनके एक प्रकार से घर के रूप में, और आगे आने वाले समय में उन स्थानों पर बड़े बड़े मैग्निफिसेंट टेम्पल्स यानी मंदिर वगैरह बनाए गए, और वो जो वो जो मंदिर है वो पिलग्रिमेज यानी तीर्थ स्थल के रूप में धीरे धीरे डेवलप हुए। इन तीर्थ स्थानों पर यानी इन मंदिरों में भगवान की तो पूजा होती ही थी, लेकिन उन भक्ति संतों की जिन्होंने उस स्थान को सिलेक्ट किया था उनकी भी क्या की जाती है, मूर्तियां स्थापित की जाती हैं, प्रतिमाएं लगाई जाती हैं और उनके भजन वहां पर गाए जाते हैं ड्यूरिंग पर्टिकुलर ट्रेडिशन, किसी पर्टिकुलर परंपरा के समय पर या इवेंट के समय पर उनके भजन वगैरह वहां पर गाए जाते हैं। ठीक है, तो ये चीज आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है कि भक्ति आंदोलन की शुरुआत लगभग छठी शताब्दी में दक्षिण भारत या तमिल वाले क्षेत्र से होती है, जब अलवार और नयनार संत क्या करते थे, अपने चूजन डाइटीज के भजनों को अलग अलग जगहों पर ट्रेवल करके स्प्रेड करते थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Now come on to the another topic 2.2 attitude towards the caste. अब ये भक्ति आंदोलन में जाति प्रथा के बारे में क्या आप कहेंगे भाई, इसके बारे में आप क्या बोल सकते हो? क्या जाति प्रथा को माना गया इन अलवार और नयनार संतों के द्वारा या फिर इसको उन्होंने डिस्कार्ड कर दिया? तो ओवरऑल इतिहासकारों का ये कहना है या इतिहासकार ये मानते हैं <clears throat> कि अलवार और नयनार संतों ने या जो भक्ति आंदोलन के संत हैं, जो साधु संत हैं, पोएट्स हैं, उन्होंने जाति प्रथा के खिलाफ आवाज उठाई, उन्होंने जाति प्रथा के खिलाफ प्रोटेस्ट किया। ऐसा कैसे बोल सकते हैं? या अलवार और नयनार की बात करें तो उन्होंने भी जाति प्रथा के अगेंस्ट में आवाज उठाई, ब्राह्मणों के डोमिनेशन डोमिनेंस के अगेंस्ट में उन्होंने प्रोटेस्ट किया। ऐसा हम कैसे बोल सकते हैं? इसके पीछे का लॉजिक जो है वो ये है कि बहुत सारे ऐसे भक्ति संत हुए हैं जो अलग अलग कैटेगरीज से हैं, अलग अलग समुदाय के हैं, यानी उनमें ब्राह्मण्स भी हैं, उनमें आर्टिसियंस भी हैं, उनमें पीजेंट्स भी हैं, इवन उनमें कई सारे संत तो ऐसे समुदाय से हैं जिन्हें हम अनटचेबल्स या आइसपर्स या बोल सकते हैं चारों वर्णों से बाहर के वर्ण के लोग वर्ण का मानते हैं। तो इस आधार पर यह बोला जा सकता है कि जो भक्ति संत थे उन्होंने जाति प्रथा की जो बंदिशें थी उसको नहीं माना, उसका विरोध किया, ब्राह्मण्स डोमिनेंस का उन्होंने क्या किया, विरोध किया, उसके खिलाफ आवाज उठाई। ठीक है, कई इतिहासकारों का यह मानना, उसके पीछे का लॉजिक बताया है <clears throat> क्योंकि अगर ऐसा होता तो अलग अलग कैटेगरीज के संत नहीं होते। ठीक है, अलग अलग समुदाय के लोग जो है वो संत बने हैं, पोएट्स बने हैं इस भक्ति आंदोलन के समय पर। वो जो वो इस बात को दर्शाता है कि भाई जाति प्रथा को यहाँ पर मान्यता नहीं दी गई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
The importance of the traditions of Alvar and Nayanar was sometimes indicated by अच्छा अलवार और नयनार संतों ने <clears throat> अलवार और नयनार संतों ने अपनी मान्यताओं को सम्मान देने के लिए क्या किया कि अपनी जो, अपने जो टेक्स्ट हैं, अपने जो ग्रंथ हैं, उनकी तुलना करी है वेदों से, ठीक है? अपनी मान्यताओं को, अपने ग्रंथों को सम्मान देने के लिए अलवार नयनार संतों ने अपने ग्रंथों को किसके साथ कंपेयर किया? वेदों के साथ कंपेयर किया। अब उदाहरण के रूप में आप लोग देख सकते हैं कि एक ग्रंथ है जिसका नाम है दिव्य प्रबंधम। तो दिव्य प्रबंधन जो ग्रंथ है अलवार संतों के द्वारा लिखा गया और इसे तमिल वेद कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तमिल वेद। तो इस तरह से भक्ति संत जो हैं अलवार और नयनार, इन्होंने अपने ग्रंथों को, अपनी मान्यताओं को सम्मान देने के लिए उनकी तुलना किसके साथ करी? वेदों के साथ करी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नाउ अच्छा, इसका एक सोर्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जिसमें पता चलता है कि किस तरह से जाति प्रथा को डिस्कार्ड किया अलवार नयनार या भक्ति संतों ने। तो यहाँ पे एक सोर्स दिया जा रहा है जिसमें चतुर्वेदी ब्राह्मण, चतुर्वेदी ब्राह्मण का मतलब होता है जिसको चार वेदों का नॉलेज हो, और इसके अलावा एक आउटकास्ट यानी अस्पृश्य जो अनटचेबल माना जाता है, उन दोनों के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। क्या लिखा गया है भाई? तो एक अलवार संत है, ठीक है, एक अलवार संत है जिनका नाम क्या है, जिनका नाम है टोंडार दिपोत्ती। तो टोंडार दिपोत्ती नाम के एक अलवार संत थे जिन्होंने अपने एक टेक्स्ट के अंदर एक बात मेंशन करी, एक बात लिखी है कि भगवान विष्णु, भगवान विष्णु <clears throat> चतुर्वेदी ब्राह्मण जो उनकी भक्ति के प्रति एक प्रकार से अज्ञानी है, उसके आ, उसकी बजाय उस अनटचेबल को, उस अस्पृश्य के प्रति ज्यादा समर्पित है जो उनके फूड, जो उनके फीट से, जो उनके चरणों के प्रति आस्था रखता है। बात समझ में आ रही? यानी भगवान विष्णु है, भगवान विष्णु जो है वो उस व्यक्ति के प्रति ज्यादा समर्पित हैं, उसके प्रति ज्यादा वो लगाव रखते हैं जो उनके चरणों के प्रति आस्था रखता है, बजाय कि उस चतुर्वेदी ब्राह्मण के जो जिसको नॉलेज तो बहुत कुछ है लेकिन उसे भगवान की भक्ति करना नहीं आता। ठीक है, तो यहाँ पे यही बताया गया है कि भगवान विष्णु के बारे में you manifestly like those servants, यानी आप उन सर्वेंट्स को, उन सर्वेंट्स को पसंद करते हैं who express their love to your feet, जो उनके चरणों के प्रति आस्था रखते हैं, जो उनकी भक्ति करते हैं। Though they may be born, भले ही वो किसी भी आउटर कास्ट में पैदा हुए हो, यानी चार वर्णों के बाहर भले ही उनका जन्म हुआ, उससे कोई मतलब नहीं। ठीक है, <clears throat> बात समझ में आ गई। अगर हम चतुर्वेदी ब्राह्मणों की तुलना करें तो चतुर्वेदी ब्राह्मण जो कि जो कि स्ट्रेंजर हैं, यानी उनको नहीं पता कि भक्ति कैसे की जाती है, भगवान की भक्ति कैसे की जाती है, उसकी तुलना में भगवान विष्णु उसको पसंद करते हैं जो उनके चरणों के प्रति आस्था रखते हैं। तो ये जो एक एक्सेप्ट है, ये जो एक भाग है उनके ग्रंथ, उनके टेक्स्ट का, वो ये दर्शाता है कि कास्टिज्म को, जाति प्रथा को अलवार नयनार संतों ने डिस्कार्ड किया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट।
Now come on to the another part that is women devotee. तो बेटा भक्ति आंदोलन की सबसे बड़ी विशेषता ही ये है, डाइवर्सिटी तो है, आप लोगों ने देखा कि अलग-अलग कम्युनिटी के जो लोग हैं वो इस आंदोलन में शामिल हुए, भक्ति संत बने, लेकिन एक और बड़ी विशेषता यह है कि वुमेन्स को भी इस परंपरा में शामिल किया गया, यानी कई सारे वुमेन डिवोटीज भी हुए, कई सॉरी कई सारे वुमेन सेंट भी बनी, महिलाएँ भी संत बनी। जैसे मीराबाई के बारे में तो हम सभी जानते हैं, लेकिन दक्षिण भारत में जब हम अलवार और नयनार संतों की बात करते हैं तो उनमें भी फीमेल फीमेल सेंट थे। तो इस आंदोलन का एक और महत्वपूर्ण फीचर क्या है कि प्रेजेंस ऑफ वुमेन्स, महिलाओं को भी इसमें शामिल किया गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उदाहरण के लिए जैसे कि अंदाल, तो अंदाल एक फीमेल सेंट है अलवार समुदाय की, अलवार परंपरा की, और अंदाल जो अलवार परंपरा की संत हैं, इन्होंने भगवान विष्णु के प्रति ये समर्पित हैं और भगवान विष्णु की प्रेयसी के रूप में, ठीक है, भगवान विष्णु की प्रेयसी के रूप में उन्होंने अपने हायम्स लिखे हैं, अपने छंद लिखे हैं, और उनके छंद काफी फेमस है, काफी प्रसिद्ध है, उन्हें गाया जाता है उस समय पर भी और आज के समय पर भी उनके जो सॉन्ग्स है वो काफी, भजन जो है वो काफी फेमस है। तो उदाहरण के लिए हमने बात करी किसकी, अंदाल की, एक वो अलवार संत थी और इनके भजन, इनके जो हायम्स हैं ये काफी फेमस हैं, उस समय भी गाए जाते थे, आज भी गाए जाते हैं। और अंदाल जिन्होंने किसको, भगवान विष्णु को अपना प्रेयसी मान, आ, उनकी प्रेयसी के रूप में उन्होंने कई सारे भजन या छंद वगैरह लिखे हैं। वहीं एक और महिला संत है जिनका नाम है करिक्काल अम्मियार। तो करिक्काल अम्मियार की अगर बात की जाए तो ये नयनार संत है, यानी नयनार परंपरा में इनके जो टेक्स्ट हैं, इनके जो भजन है, उनको प्रोटेक्ट किया गया है। नयनार करिक्काल अम्मियार ने अपने टारगेट को, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एक्सट्रीम एस्केटिज्म का रास्ता अपनाया, यानी कि कठोर तपस्या का रास्ता अपनाया। समझ गए? तो एक तो मैंने अंदाल की बात करी, दूसरा हमने करिक्काल अम्मियार की बात करी जो भगवान शिव की फॉलोअर हैं, क्योंकि वो नयनार संत हैं, यानी भगवान शिव के प्रति फॉलो को फॉलो करती हैं, और उनकी परंपराओं को नयनार परंपरा, उनके द्वारा लिखे गए टेक्स्ट को नयनार परंपरा में प्रोटेक्ट किया गया। अब बेटा एक चीज ध्यान रखना कि ये जो वुमेन सेंट हैं, इनका जो रिप्रेजेंट, इनका जो एग्जिस्टेंस है, इनकी जो उपस्थिति है, कहीं ना कहीं जो पेट्रियार्चल यानी पितृसत्तात्मक जो सोच है उसको एक चुनौती देता है। क्योंकि पेट्रियार्चल परंपरा में क्या है, वुमेन्स को इतने राइट्स नहीं है, लेकिन यहाँ पे वुमेन्स सेंट बनी है, यानी कि इट इज अ क्वेश्चन या फिर it is a challenge of patriarchal ideology. पितृसत्ता पितृसत्तात्मक विचार को एक प्रकार से ये क्या कर रहा है, चैलेंज कर रहा है। हालाँकि इन महिलाओं ने, इन वुमेन्स ने अपनी जो सोशल ड्यूटीज थी, जो महिलाओं की एक सामाजिक जो कर्तव्य होता है, उसको उन्होंने एक प्रकार से छोड़ दिया या रिनाउंस कर दिया, त्याग कर दिया, क्योंकि अगर वो संत बनी तो उन्होंने अपनी जो सामाजिक दायित्व है उसको छोड़ना पड़ा होगा, क्योंकि महिलाएँ हैं तो अगर उन्हें शादी करना पड़ती है, उनको वो मदर भी होती हैं, तो वो सारी जो ड्यूटीज है उनको उन्होंने क्या कर दिया था, रिनाउंस कर दिया था, त्याग दिया था। ठीक है, बात समझ गए। हालाँकि वो किसी भी ऐसे भिक्षुणी समुदाय के साथ ज्वाइन नहीं हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट, यहाँ पे आप इमेज देख पा रहे हैं करिक्काल अमियार, जो कि शिवा शैव या बोल सकते हैं नयनार समुदाय या नयनार परंपरा की संत थी। आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ पे कुछ कंपाइलेशन ऑफ वो डिवोशनल लिटरेचर के बारे में बात हो रही है। अलवार और नयनार जो संत हैं उनके द्वारा जो टेक्स्ट लिखे गए थे उनको कंपाइल किया गया था। जब हम अलवार संतों की बात करते हैं तो 12 अलवार संत हुए और 63 नयनार संत हुए। तो 12 अलवार संतों के द्वारा जो ग्रंथ लिखे गए हैं उसे जाना जाता है नालियार लियारा दिव्य प्रबंधन के रूप में। थोड़ी देर पहले भी हमने बात करी थी दिव्य प्रबंधन, जिसे तमिल वेद कहा गया। तो ये जो नालियार दिव्य प्रबंधम है इसमें 4000 के लगभग 4000 सेक्रेट जो पोएम्स हैं यानी पवित्र जो कविताएं हैं उनको कंपाइल किया गया। इनके अलावा जब हम नयनार संतों की बात करते हैं तो नयनार संतों में तीन महत्वपूर्ण संत हैं, जैसे कि अप्पार, संबंदर और सुंदरार। इनके द्वारा लिखे गए टेक्स्ट को, इनके द्वारा लिखे गए भजन को जो म्यूजिक के रूप में है, जो कि गाया जा सकता है जिनको, उनको कंपाइल किया गया है टेक्स्ट के अंदर, जिसे तबरम के नाम से जाना जाता है। तो इनके जो टेक्स्ट है उसे तबरम कहा गया, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। <clears throat> और यहाँ पे नालियार दिव्य प्रबंधन, अलवारों का नालियार दिव्य प्रबंधन और नयनारों का तबरम, ठीक है, जिसमें इन तीन महत्वपूर्ण नयनार संतों के द्वारा लिखे गए भजनों को कंपाइल किया गया। आगे बढ़ते हैं। Now come on to the another sub topic, relations with states, यानी राज्य के साथ संबंध। अब राज्य यानी राजा महाराजाओं के साथ अलवार, नयनार और भक्ति संतों के जो रिलेशन है उनकी बात करेंगे, ठीक है। <clears throat> हमने चैप्टर दो के अंदर देखा था कि दक्षिण, क्योंकि यहाँ पे साउथ इंडिया की बात कर रहे हैं, चैप्टर दो में हमने देखा था कि साउथ इंडिया में, दक्षिण भारत में जो <clears throat> ये वाला जो फेज था, यानी अराउंड 200 CE, first millennium CE का जो अर्ली फेज था, साउथ इंडिया में कुछ चीफडम्स का उदय हुआ था, कुछ सरदारियों का उदय हुआ था, ठीक है, जैसे कि चोर, चेल और पांड्य, <clears throat> चैप्टर दो में हमने पढ़ा था ना। लेकिन जब हम <clears throat> इस पर्टिकुलर दौर की बात करते हैं एट्थ से एटीन सेंचुरी की, तो इस समय पर क्या हुआ कि इसी फेज में जो फर्स्ट मिलेनियम सीई वाला जो दौर है, <clears throat> इसी फेज में लगभग लगभग 800 या 900 के अराउंड कुछ एम्पायर बने, कुछ क्या बने, एम्पायर बने, कुछ स्टेट बने, <clears throat> जैसे कि चोल, पल्लव या राष्ट्रकूट। तो <clears throat> आप लोग जानते हो कि पहले वाले दौर में क्या था कि अराउंड 200 सीई साउथ इंडिया में कुछ चीफडम्स थे और उन चीफडम्स को भी हम चोर, चेल और पांडे के नाम से जानते हैं। लेकिन जब हम इस पर्टिकुलर पीरियड की बात करते हैं तो यहाँ पर लगभग 800 से 900 के लगभग दक्षिण भारत में कुछ बड़े-बड़े साम्राज्य बनकर उभरे। उन साम्राज्यों में चोला, यानी यहाँ पर भी चोल थे बट ये डिफरेंट, ये अलग चोल है। तो यहाँ पे चोल, पल्लव, राष्ट्रकूट, इस तरह से बड़े-बड़े एम्पायर, बड़े-बड़े साम्राज्यों का क्या हुआ, इमरजेंस हुआ, बड़े-बड़े एम्पायर डेवलप हुए, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे यही बात बताई जा रही है कि हमने देखा कि चैप्टर नंबर दो में हमने ये पढ़ा था कि दक्षिण भारत के अंदर फर्स्ट मिलेनियम सीई के अर्ली फेज में कुछ चीफडम्स यानी कुछ सरदारियों का उदय हुआ था। लेकिन जब हम इस फेज में आते हैं तो छठी से नाइन्थ सेंचुरी के आसपास <clears throat> क्या हुए, बड़े-बड़े राज्य बने, बड़े-बड़े एम्पायर बने, जैसे कि चोल हो गए, पल्लव हो गए, पांड्य हो गए, ये सारे, ठीक है।
पल्लव, पांड्य और चोल। तो वो जो पांड्य थे ना पुराने वाले ये, और वो जो चोल थे वो अलग थे, ये नए पांड्य नए चोल, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भाई बुद्धिज्म, अच्छा इस एरियाज में बुद्धिज्म और जैनिज्म तो पहले से ही स्प्रेड था, ठीक है, हालाँकि उन्हें जो राजा महाराजाओं का प्रोटेक्शन है वो कभी कभार मिलता था, मोस्ट ऑफ द केसेस में नहीं उनको मिलता था, लेकिन उन्हें जो व्यापारी हैं, जो आर्टिसियंस हैं, उनका प्रश्रय, उनका प्रोटेक्शन हासिल था। तो जैनिज्म और बुद्धिज्म तो यहाँ पर पहले से मौजूद था, क्योंकि वो तो पुराने धर्म थे, छठी शताब्दी सीई से छठी शताब्दी बीसी वाले दौर में हमने उनके बारे में बात करी थी। तो ये धर्म तो यहाँ पर पहले से मौजूद थे, ये परंपराएँ यहाँ पर पहले से चल रही थी, और हालाँकि उनको आर्टिसियंस और जो व्यापारी वगैरह उनका प्रोटेक्शन हासिल था, राजा महाराजाओं का प्रोटेक्शन कभी कभार उन्हें मिलता था, क्योंकि मोस्ट ऑफ द जो रूलर्स थे वो ब्राह्मण ट्रेडिशंस को या फिर जो भक्ति आंदोलन या भक्ति जो संत थे उनको फॉलो कर रहे थे या उनको प्रोटेक्शन देते थे। आगे बढ़ते हैं। Opposition to Buddhism and Jainism. अब हम भक्ति आंदोलन की बात कर रहे हैं और थोड़ा सा बुद्धिज्म और जैनिज्म के साथ अगर तुलना करें या उनके साथ जो अपोजिशन वाली बात है इसको देखें। देखिए एक महत्वपूर्ण या इंटरेस्टिंग तथ्य है, एक इंटरेस्टिंग बात यह है, एक आश्चर्य या बोल सकते हैं अमेजिंग बात यह है, अमेजिंग तो नहीं लेकिन एक फैक्चुअल इंफॉर्मेशन आप ये देखिए कि जब हम अलवार और नयनार संतों की बात करते हैं तो उनकी जो रचनाएँ हैं उसमें <coughs> एक रोचक तथ्य यह है कि भक, जैन और जैन और बौद्ध परंपराओं का एक प्रकार से उन अलवार नयनार संतों के ग्रंथों में विरोध किया गया है। ठीक है, बात को ध्यान से समझना, किन चीजों का अपोजिशन किया गया है, किन परंपराओं का अपोज किया गया है, बुद्धिज्म और जैनिज्म। अलवार और नयनार संतों की रचनाओं में बौद्ध और जैन परंपराओं का विरोध किया गया, खासतौर से नयनार में। आपको स्पष्ट रूप से जो विरोध देखने को मिलेगा बुद्ध और जैन परंपराओं का, वो किसमें देखने को मिलेगा, नयनार परंपराओं में। अब इतिहासकार जो हैं वो इस दुश्मनी या इस विरोध के पीछे के जो कारण है वो इस तरह से एक्सप्लेन करते हैं कि भाई इसके पीछे का कारण ये है कि उस समय पर राजा महाराजाओं से प्रश्रय यानी प्रोटेक्शन के लिए एक प्रकार से कंपटीशन थी। भाई यहाँ पे भक्ति जो आ, संत हैं, भक्ति जो सेंट हैं या फिर जो देवी देवता हैं उनमें, और जो पुराने जैन और बौद्ध परंपराएँ उनमें एक प्रकार से कंपटीशन थी कि कौन सा राजा किसको फॉलो करता है, फिर वो प्रोटेक्शन देगा, तो इसको लेकर कंपटीशन था। और यही एक कारण है कि दोनों में क्या है, विवाद है। समझ गए कि आखिर इन्होंने विरोध किया तो उस विरोध के पीछे का कारण क्या है कि राजा से जो प्रोटेक्शन मिलेगा उसकी एक कंपटीशन है, उसकी एक क्या है प्रति वो है, दौड़ है। <clears throat> तो हिस्टोरियंस का ये अनुमान है, हिस्टोरियंस का ये कहना है इस दुश्मनी के पीछे की जो वजह है वो क्या है कि it was due to the competition between members of other religious traditions for royal patronage, कि शाही जो पेट्रोनेज है वो किसको मिलेगा, ठीक है, राजकीय अनुदान को लेकर ये दुश्मनी थी। आगे बढ़ते हैं, और आप सभी जानते हैं <clears throat> आप सभी जानते हो कि मोस्ट ऑफ द जो पल्लव या फिर चोल जो रूलर्स थे उन्होंने भक्ति आंदोलन या भक्ति संतों को पेट्रोनेज दिया, या फिर जो डाइटीज थे भगवान विष्णु भगवान शिव, इनके बड़े-बड़े मंदिर वगैरह बनवाए, बड़े-बड़े टेम्पल्स वगैरह बनवाए। तो ये चीज़ हम ऑलरेडी जानते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप लोग कुछ टेम्पल्स देख सकते हैं दक्षिण भारत में जो भगवान शिव या भगवान विष्णु से एसोसिएटेड हैं, जैसे चिदम्बरम मंदिर है, तंजावुर है, गंगई कोंडा चोलापुरम है। तो ये मैग्निफिसेंट टेम्पल्स वगैरह जो बनवाए गए हैं चोल शासकों के द्वारा, ठीक है, तो इसका मतलब उन्होंने किसको पेट्रोनेज दिया है, उनको उन्होंने किसको संरक्षण दिया है, जो भक्ति आंदोलन है, जो भक्ति संत हैं या फिर जो देवी देवता हैं, ठीक है, उनको क्या किया, पेट्रोनेज दिया, उनको क्या किया, संरक्षण दिया। या ये वही टाइम चल रहा था जब भगवान शिव की जो नटराज की मूर्ति है, जो नटराज की प्रतिमा है, उसकी पूजा की जाने की पद्धति शुरू हुई, यानी कांस्य की जो मूर्तियां हैं वो बनाई गई। इसका मतलब ये है कि ये जो अलवार और नयनार परंपरा है, जो टेक्स्ट है, इन्होंने <clears throat> इन्होंने काव्य को, इन्होंने आर्टिशियंस को भी काफी ज्यादा प्रेरित किया है, काफी ज्यादा उनको भी एक्साइट किया है कि उन्होंने भी क्या किया, मूर्तियां वगैरह बनाई, जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से, ठीक है। Next, now come on to the another point, rulers tried to win their support. अच्छा, राजा महाराजा भी अब चाहेंगे कि उनका सपोर्ट मिले, यानी इन संतों का सपोर्ट मिले, क्योंकि पब्लिक उनको फॉलो कर रही है। भाई अगर पब्लिक किसी को फॉलो कर रही है तो फिर राजा भी चाहेगा ना कि वो भी उनका सपोर्ट ले ले। तो क्या किया जाता था कि भाई जो अलवार और नयनार संत हैं, इन्हें किसानों के द्वारा काफी ज्यादा फॉलो किया जाता था, ठीक है। जो वेल्लाल किसान हैं वो क्या कर रहे थे, नयनार और अलवार संतों को फॉलो करते थे, उनको उनके प्रति झुकाव रखते थे। तो राजा भी चाहेगा कि उन्हें भी उनका सपोर्ट मिले, ठीक है। और चोल राजा जो थे उन्होंने तो अपने आप को डिक्लेयर कर दिया था, उन्होंने तो अपने आप को एक प्रकार से बोल घोषित कर दिया था कि वो आ, आ, इन इनसे क्या है, एक प्रकार से प्रेरित हैं। तो फॉर चोलों की अगर बात करें उदाहरण स्वरूप, बिल्ड स्प्लेंडिड, हाँ टेम्पल्स वगैरह बनाए, ये तो हम जानते ही हैं। That were adorned with stones and metal sculpture, जहां पे उन्होंने स्टोन्स की यानी मेटल्स की, स्टोन्स की प्रतिमाएं बनाई इन संतों की। तो ओवरऑल आपको बात क्लियर हो रही है कि चोल सम्राट ने देवी समर्थन पाने का दावा किया कि देवताओं का उन्हें समर्थन है, उन्हें पेट्रोनेज है, ठीक है। और अपनी सत्ता के प्रदर्शन के लिए सुंदर मंदिरों का निर्माण कराया, पत्थर और धातु की बनी हुई मूर्तियों से सुसज्जित भी किया। आगे बढ़ते हैं, सिर्फ इतना ही नहीं, <clears throat> इन मंदिरों के अंदर ये जो भक्ति संत हैं उनके द्वारा जो भजन वगैरह लिखे गए हैं उनको भी काफी फेमस किया <clears throat> और एक परंपरा शुरू की इन मंदिरों में उनके भजनों को गाने की, और ना सिर्फ भजन भाव को गाने की, सिंगिंग की, इसके अलावा उन्हें कंपाइल करने का भी इन्होंने जिम्मा उठाया। और आप लोग देखेंगे कि एक बुक है जिसका नाम है तबरम, उसके अंदर नयनार संतों के जो टेक्स्ट है, उनके जो भजन है, उसको कंपाइल किया गया। इसके अलावा एक इंस्क्रिप्शन मिलता है 945 के अप्रोक्स चोल राजा परांतक प्रथम का, जिसमें उन्होंने बताया कि अप्पार संबदार संबंदर और सुंदरार के स्टेचूज को एक शिव मंदिर के अंदर इंस्टॉल किया गया था। और जब भी कोई खास समय समय आता था तो उनके झांकियाँ निकाली जाती थी अलग अलग देवताओं के साथ भी। तो ये सारी परंपराएँ इन राजाओं ने शुरू करी थी, ठीक है। चलिए, तो ओवरऑल हमारा सारा का सारा जो दो टॉपिक थे उसका सारे के सारे टॉपिक सब टॉपिक हमने कवर किए। Now come on to the MCQ part, कुछ एमसीक्यू से उनको देख लेते हैं। देखिए, which of the following statement is incorrect regarding the Karaikal Ammaiyar. आपको बताना है कि करिक्काल अम्मियार, अभी हमने बात करी थी अंदाल, दो वुमेन संत के बारे में बात करी थी अलवार और नयनार में, एक तो अंदाल की बात करी थी और एक करिक्काल अम्मियार की बात करी थी। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कथन क्या है, गलत है, ठीक है। Which of the following statement is incorrect regarding Karaikal Ammaiyar. तो करिक्काल अम्मियार के से एसोसिएटेड कौन सा इनकरेक्ट है? She was devotee of Shiva, वो भगवान शिव की डिवोटी थी। She adopted the path of extreme asceticism, उन्होंने कठोर तपस्या का रास्ता अपनाया। दूसरा है, her compositions were preserved within the Alvar traditions, उनके द्वारा जो लिखा गया है टेक्स्ट उसे अलवारों के द्वारा प्रोटेक्ट किया गया। Her compositions posed a challenge to patriarchal norms, उनके द्वारा <coughs> जो कंपोजिशंस हुआ है, जो कंपाइलेशन हुआ है, उन्होंने पितृसत्तात्मक सोच को एक चैलेंज किया है। जो भी आपका आंसर होगा उसे आप कमेंट में लिख देंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, what are the devotees of Vishnu called? भगवान विष्णु के डिवोटीज को क्या कहा जाता है, उनके अनुयायी को क्या कहा जाता है? अलवार, नयनार, लिंगायत या चिश्ती। अगेन आपको इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करना है। Come to the another question. Naliyar Divya Prabandham is composed by, तो नालियार दिव्य प्रबंधन, हमने तबरम की बात करी थी, हमने नालियार दिव्य प्रबंधम की बात करी थी, इसे तमिल वेद भी कहा जाता है। आपको बताना है कि इसे ये किसके द्वारा रचित थे, यानी इसे किसने कंपाइल कंपोज किया है, अलवारों ने, नयनारों ने, हीनयानों ने या फिर लिंगायत ने, ठीक है। तो अगेन इसका आंसर भी आपको कम, आ, कमेंट करना है। आ, तो अब हम देख लेते हैं, एक बार में समराइज कर देते हैं। इंट्रोडक्शन हमने पढ़ा, जिसमें हमने इस चैप्टर को पढ़ा कि भाई चैप्टर में क्या पढ़ना है, क्या इसके अंदर का मेन कंटेंट है, सोर्सेज की बात करी। इसके अलावा हमने देखा कि जो आ, मिला मिली मिला जुला जो पन है एक प्रकार से धार्मिक मान्यताओं और विश्वासों में, किस तरह से भगवान विष्णु के अलग अलग अवतार का इंटीग्रेशन हुआ, ठीक है, ये वाली बात हमने देखी। पोएम्स ऑफ प्रेयर्स यानी कि आराधना की कविताएँ और प्रारंभिक भक्ति परंपराएँ, जैसे कि हमने अलवार और नयनारों के बारे में बात करी क्योंकि स्टार्टिंग वहीं से होती है भक्ति आंदोलन की, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये सारे टॉपिक्स कवर किए हैं। अगले चैप्टर में, अगली सेशन में बाकी के जो टॉपिक्स हैं उनको हम कवर करेंगे। तो बेटा आज के लिए इतना काफी है, बने रहिए CUET Wallah पर। Thank you so much.